रेडी बोलना ना। <clears throat> आनिक बानिक पीएससी की तैयारी करें और मरत ले खाएन भाजी बोहार रे। आज से कला और संस्कृति ले स्टार्ट करत हन Competition Community के तरफ से सब्बो को सब्बो को इला जय जोहार रे। तो आज हमन चालू करने वाला हबन सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक जेकर लिए मैं अभी तक इंतजार करत रहे हूँ। तो इंतजार के अब घड़ी खत्म हो चुके हैं। जैसे दिवाली ऑफर के बाद का होते बहुत जन के कूपन खुलते, तो वो कूपन आज से खुलने वाला है। वो आज से हमन पढ़ने वाला है छत्तीसगढ़ में कला और संस्कृति। जब बात होते छत्तीसगढ़ में कला और संस्कृति के, तब हमन का पढ़थन, जनजाति पढ़थन, लोक पर्व पढ़थन, लोकगीत ला पढ़थन, लोक गाथा पढ़थन, बहुत सारा चीज़ है हमारे मन पास पढ़े बर। लेकिन अगर हमन देखबो कि हमारे पास का चीज़ स्पेशल होने वाले है आज के क्लास में, और वो का का चीज़ है जेकर साथ हमन बहुत तीव्रगामी प्रकृति से हमन का करबो आगे बढ़बो, तब वो मेन चीज़ हरे हमार मन बर का हमन ला याद करना है। हमन ला सबसे पहले लोक पर्व। लोक पर्व काबर पढ़ावा था, सबसे पहले ये चीज़ ला जाने के एक बार कोशिश करो। काहे हमन जब जनजाति पढ़थन, जब हमन ट्राइबल पढ़थन, तो जब जनजाति पढ़थन ट्राइबल पढ़थन तो हमन एक चीज़ देखथन कि ओकर से हमन ज़्यादा परिचित नहीं रहन, तो हमन कोशिश करथन कि वो चीज़ ला पहली पढ़न जेकर से हमन परिचित हन, जिन चीज़ ला पहली जानत हन। अरे या सुनो, सबसे पहली तो आज हरे एक नवंबर सब्बो कोई ला राज्य स्थापना दिवस के आए बाई गाड़ा गाड़ा कोटि कोटि बधाई सब्बो कोई ला। काबर की हमर से पहले वो कई ठो राज्य बने, लेकिन वो राज्य अभी भी प्रगतिशील नहीं। तो आप सबो कोई ला बहुत बहुत गाड़ा गाड़ा बधाई कि हमर मन के बर्थडे ज़्यादा दिन नहीं हुए, बीस बाईस साल के हमर मन के उम्र है, लेकिन बीस बाईस साल के उम्र में हमन जितना प्रोग्रेस करें, जितना विकास करें, जितना डेवलपमेंट करें हैं, वो हमर मन बर खुद का है अतुलनीय है। तो सबसे पहले तो छत्तीसगढ़ के माटी ला आप सबको बार बार धन्यवाद देना चाहिए, जेकर वजह से आज हमन ये जगह हबन और बहुत अच्छा से जीवन ला जीवत हबन। ठीक है जी, तो चलिए प्रारंभ करें। <clears throat> चलिए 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 भाई, ठीक है, अब आगे पढ़ते हैं। आज लिखा है छत्तीसगढ़ में लोक पर्व। अगर बात होती है लोक पर्व का तो सबसे पहले हमको ये जानना जरूरी है कि लोक पर्व होता क्या चीज़ है। अगर बात होती है लोक पर्व का तो देखिए आज हम क्या पढ़ेंगे। अगर छत्तीसगढ़ में लोक पर्व है तो इसको दो रूपों में पढ़ सकते हैं। एक तो होता है खुद का लोक पर्व और दूसरा होता है आपके लिए क्या, जनजाति पर्व। लोक पर्व कहने का मतलब ये है पूरा जो हमारा अंचल है, जो हमारा राज्य है, जो छत्तीसगढ़, वहां पे इतने जो आपके लिए पर्व होते हैं उसको मनाया जाता है। लेकिन जब बात होती है जनजाति पर्व का, जनजाति पर्व मतलब वो चीज होता है जो केवल और केवल ट्राइबलों द्वारा क्या किया जाता है, उसको मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। तो भाई अगर मैं कहाँ का हूँ, रायपुर का हूँ, मैं अगर कहाँ का हूँ, बिलासपुर का हूँ, और अगर मैं हूँ कहाँ का, दुर्ग का, तो ये जो तीनों संभाग है, ये संभाग में आपके लिए मुख्य रूप से मनाया जाता है क्या, लोक पर्व। अगर बात होती है जनजाति पर्व का तो आप इसको मुख्य रूप से कहाँ देखोगे, एक पूरा सरगुजा संभाग और दूसरा आपके पास रहता है कौन सा, बस्तर संभाग। तो इसके लिए सेपरेट हम इसको कल पढ़ेंगे या आने वाले तीन चार दिन बाद पढ़ेंगे। आज हमको केवल और केवल पढ़ना है छत्तीसगढ़ का लोक पर्व। सबसे पहली तो हम लोग अगर बोलते हैं छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, और अगर पूरे दुनिया में देखोगे तो खाने का सबसे ज़्यादा वैरायटी हम छत्तीसगढ़िया लोग के पास। तो आज देखते हैं कि कौन कौन से पर्व में, कौन कौन से तिहार में का का चीज़ ला खाथन और धांसथन। अब बोलोगे सर धांसते कहाँ हैं? हम लोग उपास धास रहते, उपास नहीं रहते। दूसरे लोग बोलते हैं हम लोग उपवास रखते हैं, फास्ट रखते हैं, छत्तीसगढ़िया लोग उपास धास रखते हैं। तो क्या होता है उपवास, क्या होता है धास, सब चीज़ के ऊपर आज एकदम विस्तृत परिचर्चा करेंगे। आज का क्लास आपके लिए बहुत, आपके लिए क्या होने वाला है, इंटरेस्टिंग होने वाला है, और जहां से आपको पेपर में एक प्रश्न आता ही आता है। क्लियर? आगे चले क्या? <coughs> सर जी मयूर सर का क्लास क्यों नहीं हो रहा है? ठीक है, अभी मयूर सर से अभी वार्तालाप करते हैं। अभी मैं महादेव जी को फ़ोन लगाता हूँ, भगवान जी मेरा कनेक्ट करो। तो होशियार लोग, अभी मैं अपना ऑनलाइन क्लास पढ़ रहा हूँ और तुम पूछ रहे हो मेरे मयूर सर के बारे में। मयूर सर अभी आप लोग के लिए बहुत बड़ा प्लान बना रहे हैं, आएंगे वो एक नए मतलब न्यूक्लियर बम फोड़ के, तो जब वो आएंगे तब आपको बम ब्लास्टिक दिखेगा। लेकिन अभी वो कुछ प्लान में है, इसलिए उनका जो वो है क्लास है उसको थोड़ा सा स्थगित किया गया है, बंद किया गया है, ऐसे वाला बात नहीं है, समझे? आगे चले क्या? <coughs> ठीक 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 ठीक, आगे चले। हम्म, पांडे जी, पांडे जी ठीक है, पढ़ रहे हैं आपको मैसेज। चलिए देखिए, अगर बात होती है छत्तीसगढ़ में लोकपर्व का, तो आप थोड़ा सा समझते हैं इसको मेंस के भांति कि अगर हमको CGPSC प्रीलिम्स के साथ अगर थोड़ा सा चीज़ों को मेंस के हिसाब से तैयार करना है तो मेंस के हिसाब से कैसे तैयार करें। कभी भी आप कोई भी चीज़ पढ़ते हो जो प्री में है और वो मेंस में है, तो दोनों को हम एक कोशिश करेंगे कि क्या करें, दोनों को एक साथ प्रिपेयर करें। उसका फ़ायदा ये होता है कि प्रीलिम्स में तो पूरा पढ़ना रहता है, मेंस के लिए हमारा थोड़ा बैकग्राउंड तैयार रहता है। जैसे आपका प्रीलिम्स निकलेगा, बहुत ज़्यादा वक्त हमारे पास नहीं होता, तो उसको बचा के, उसको कंपाइल करके, उसको थीसिस बनाते हुए हमको आगे बढ़ना है। ठीक है, आगे चले क्या? चलिए अब लेट नहीं करते भाई। देखो याद रखना है हमको छत्तीसगढ़ में लोकपर्व, ये लोकपर्व क्या होता है। अब कई लोग क्या होते होंगे, अभी जॉब करते होंगे, कई लोग ट्यूशन करते होंगे और कई लोग कुछ नहीं करते। अगर बोलोगे ना दुनिया में सबसे ज़्यादा काम किनको है, तो जिन लोग कुछ नहीं करते ना छः दिन, उनके पास सबसे ज़्यादा काम है। क्यों? नेटफ्लिक्स का सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन लेके बैठे, हॉट स्टार का सब्सक्रिप्शन लेके बैठे, कुछ नहीं कर रहे, दिन भर वेब सीरीज देखते हैं, उनके पास संडे में भी खाली नहीं होते। ये होता है कि नहीं होता? तो लोकपर्व आने का मतलब यही है, आप आराम से जाए वेब सीरीज देखें। अब ये भी होता है भैया, बहुत सारे व्यवस्थाएं में लिप्त होते हैं हम लोग, सामाजिक प्राणी हैं, छः दिन तो काम में जा रहे हैं तो सातवें दिन घूमने जा सकते। मतलब आदमी में डिप्रेशन का भारी दौर आ जाता है, तो उसी डिप्रेशन के दौर से निकलने के लिए आपके पास कोई आदमी आया होगा, सोचा होगा संडे कॉन्सेप्ट लेके आते हैं, तो वो संडे का कॉन्सेप्ट लेके आए, तो वही संडे का कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ पड़ता है किसके लिए, लोकपर्व के रूप में। अरे यार सुन, आदमी के रिलैक्स होना मांगता है जीवन में। ठीक है, आगे बढ़े। देखिए आप वर्ड को आप पकड़ते चलिए, एक लिखा है लोक, <clears throat> जैसे हम लोग क्या बनते हैं, लोक सेवक।
हम लोग लोक सेवक हैं भाई, जन सेवक नहीं। तो what is the main difference between public administrator और दूसरा होता है आपके लिए इंडिविजुअल एडमिनिस्ट्रेटर। तो इंडिविजुअल होता है जन, एक एक की बात करता है, और दूसरा होता है क्या, लोक प्रशासक, जो सबको लेके चलता है। तो हम लोग लोक प्रकाश लोक प्रशासक बन रहे, मतलब एक पूरे एक आदमी को लेके नहीं चलेंगे, पूरा हमारे पास जन समूह रहेगा, उस पूरे जन समूह को एक साथ लेके चलेंगे, तब होगा क्या, हम लोग लोक प्रशासक, मतलब सबके लिए हमको क्या करना है, प्रशासन। बात हो रही है लोक सेवक, बात हो रही है लोक पर्व। तो लोक क्या है, एक सामूहिक शब्द है, आपको याद रखना क्या एक सामूहिक शब्द है। और पर्व मतलब क्या होता है, हम लोग छत्तीसगढ़ी में इसी बोल देते हैं तिहार। अब ये तिहार कुछ होता नहीं है। ये तिहार का अगर आप देखोगे इतिहास तो दो तो रूप से हो सकता है, या तो इसका कोई धार्मिक इतिहास रहेगा, या इसका कोई पौराणिक इतिहास रहेगा, या एक क्षेत्र विशेष पर इसका क्या रहेगा, विशेष प्रभाव रहेगा। इसके वजह से आदमी लोग क्या करते हैं, अगर खुशियां मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, इसी को इंग्लिश में फिर बोल देंगे क्या, फेस्टिवल। अगर छत्तीसगढ़ी में बोलेंगे तो इसी को बोलते हैं तिहार, और हिंदी में अगर बोलेंगे तो इसी को बोलते हैं पर्व या त्यौहार। अरे यस नो। अब देखिए, अब अगर आगे की बात हो रही है कि सर ये लोग क्या है, तो लोग क्या सामूहिक शब्द है, तो क्या होगा, लोगों का जो समूह है एक क्षेत्र विशेष पर किसी धार्मिक पौराणिक या क्षेत्र विशेष के अनुरूप क्या करता है, उसको सेलिब्रेट करता है खुशी के रूप में, तब उसी को बोला जाता है छत्तीसगढ़ में लोक पर्व, या फिर उसी को बोला जाता है लोक पर्व। अरे यस नो, आगे चले, क्या समझ आ रहा है आपको? सर हिंदी कैलेंडर भी प्लीज समझा दो। एकदम सरल है, एकदम सरल है, टेंशन नहीं लेना है। Komal sir is here, then why you are in fear, हम हैं, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ेगा। <clears throat> सर आया बाय इंग्लिश बोला था, हाँ मैं भारी अंग्रेजी, मैं तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ के आया हूँ ना, उधर से पढ़ के। अब देखिए बोल रहे हैं सर कोई हमको क्या समझा दे, हिंदी कैलेंडर को समझा दे। अरे यार सुनो तो समझा देता हूँ भाई, हिंदी कैलेंडर आपके लिए क्या होता है। देखिए भाई एकदम आसान है, आप अगर चीज़ों को पढ़ना चाहें तो कोई चीज़ दुनिया में आपके लिए हार्ड नहीं है। अगर मेरे से पढ़ रहे हो तब तो दुनिया का और सबसे सरल चीज़ पढ़ रहे हो आप, ऐसे मैं मान के चलता हूँ, ठीक है। अब देखिए आपके पास गाड़ी होगा, कुछ भी हो सकता है, आपके पास बीएमडब्ल्यू हो सकता है, घर में ऐसे प्लास्टिक ओरिजिनल रहेगा, CGPSC की तैयारी नहीं करोगे होशियार लोग, मत बिजनेस खोल दिए रहते और अभी अपने निब्बा और निब्बी व्यवस्था में घूमते रहते। अरे यस नो, सही बोल रहा हूँ नहीं बोल रहा हूँ? ऑडी जगुआर फेगुआर, मैं भी चाहता हूँ एक आध जन अच्छा पढ़ाते हो सर ऐसे करके आए और अगले दिन ऑडी गिफ्ट करके चल दे। कसम से बता रहा हूँ, उससे बोरा बोरा पैसा नहीं मांगूंगा, बस एक ठो गाड़ी में मेरा किस्सा खत्म। अरे यस नो, आगे चले क्या? देखिए अब याद रखना है हमको, अगर बात हो रही है किसके माह की, अब बात हो रही है किसके मंथ की, तो कैसे चलेंगे करके। उसके बाद हम लोग चलेंगे अंधियारी या अंजोरी के लिए। अरे यस नो, देखिए बात हो रही है सी बी जेड, आपके पास गाड़ी है कि नहीं है जी, तो आपको याद रखना सी बी जेड। अरे यस नो, अगर आ रहा है बी, अगर आ रहा है सी, अरे यस नो, तो ये चालू कहाँ से होता है, ए से, तो आपको याद रखना है कहाँ से, ए, तो आपको याद रखना है क्या, ए। अब ये एक दो तीन चार, तो आपको याद रखना है ये पांच नंबर है। अरे या सुनो, एक दो तीन चार और ये पांच याद रख लेना। और ये ए के बाद क्या आता है आपके लिए, बी। अरे यार सुनो, एकदम सरल, एकदम सरल आपको याद रखना है। सबसे पहले शुरू के छह महीने, अरे यार सुनो, आपको अंधियारी पाक क्या होता है, अंजोरी पाक क्या होता है, कृष्ण पक्ष क्या होता है, शुक्ल पक्ष क्या, एक एक चीजों पर विस्तृत परिचर्चा होगा, लेकिन अभी आपको याद रखना है ये। अरे यार सुनो, ठीक, आगे चले क्या, ठीक है, हाँ चैत से फागुन बताएंगे, बताएंगे। अच्छा सर आप गिफ्ट तो दे देंगे लेकिन हम मेंटेन नहीं कर पाएंगे करके। कोमल सर इतने जन को मेंटेन कर दे रहे हैं और तुम मेंटेनेंस की बात कर। I am mechanical engineer, कभी कभी अंग्रेजी बोलता हूँ, होशियार लोग। अभी अभी मेंटेनेंस का स्पेलिंग लिखने बोलूँगा, लो तो लिखो जी मेंटेनेंस का स्पेलिंग क्या होता है, मैं भी देखूँ। ठीक है, आपको याद रखना है क्या, सी बी जेड, तो सी से याद रखना आपको चैत्र, या इसी का हम लोग छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं चैत, तो आपको याद रखना है चैत्र, आपको याद रखना है चैत। दूसरा याद रखना बैसाख, या इसी का हम लोग छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं हमर बाई के साख, तो आपको याद रखना है क्या, बैसाख। अरे या सुनो, आपको याद रखना जेठ, तो आपको याद रखना ज्येष्ठ, या इसी बोलते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ी में जेठ। अरे या सुनो, जेकर मन के शादी होए हुई तेन मन जानत हो, अभी मुँह ढक्की प्रथा चलता है छत्तीसगढ़ी में, वो हमर जेठ हरे, हम ओकर तीर में नहीं जान काबर, वो आदमी जाए लायक नहीं। अरे या सुनो, आपको याद रखना जेठ, आपको याद रखना है जेठ। अरे या सुनो, अब आपको याद रखना है और आपको याद रखना है भी। अरे या सुनो, वो आदमी जायक लायक नहीं तो जायक आदमी लायक कौन है, मरे जेल पानी गिरते। और जब आदमी मन एक दूसर के साथ क्या रही थे, प्रेम में रही थे, एकदम मोहब्बत में रही थे, तब एक दूसर से मिलना बारिश गाना चलते नहीं, पूरा जितना गाना चलते खाली बारिश के ऊपर डिपेंड रही थे, सावन के ऊपर डिपेंड रही थे। अरे यस नो, तो आपको याद रखना, आज से याद रखना है कि आपको आषाढ़, तो आपको याद रखना है चौथा मंथ कौन सा, आषाढ़। अरे यस नो, आषाढ़, आषाढ़ के बाद एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच से क्या एस टाइप का बना है, तो आपको याद रखना है कौन सा, सावन। अरे यस नो, सावन। अब कोई क्या होता है, ज्यादा आपके साथ आ गया, गले पड़ते पड़ते गले में चिपक गया, भारी टेंशन भारी टेंशन भारी टेंशन, तब उस टेंशन को दे दो पेंशन, तो आपको याद रखना सावन। और तेहा जा, उसी को बोलते हैं तीजा। क्या बोला, तेहा जा, अपन मुख लटार, उसको बोलते हैं क्या, तीजा। अरे यार सोनो, आदमी पहली वही जिस निब्बी के साथ रहता है कि मेरा भगवान मेरे जीवन में पीएससी के बाद अगर किसी को फोड़ना है, मेरे का अगर कोई चाहिए तो ये चाहिए। और वही जिसको तुम आए बाएं क्या खिला रहे हो, पिज्जा खिला रहे हो, वही लड़की जब आपके साथ आपके घर में आ जाएगी वो आपको खवाएगी अंगाकर रोटी। अरे यार सुनो, दुनिया कोई से भी महंगे होटल में खिला लो, शादी के बाद आप आदमी खाना है लौकी लौकी और लौकी। अरे यार सुनो, क्योंकि वो पहले से आपकी गर्लफ्रेंड वो अब बन गई है क्या? हाँ बिल्कुल वैसने जैसे सोच रहे हो। ठीक है, आगे बढ़े क्या, तो आपको याद रखना है आषाढ़, आपको याद रखना है सावन, आपको याद रखना है क्या, तीजा। अरे यार सुनो, देखिए भाई <coughs> समझ आ रहा है, एक बार बोल दो सर समझ आ रहा है ऐसे करके, फिर मैं आगे बढ़ूंगा थोड़े नए ऊर्जा के साथ। ठीक है, आगे बढ़े क्या, ठीक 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 ठीक, बने मजा आ रहा है, ठीक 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 ठीक, समझ गयो समझ गयो समझ गयो। ठीक है, नॉलेज माइंड, ठीक, आगे एकदम बेहतरीन। आगे चलना है सी बी जेड, तो पहले हमको क्या होना चाहिए, मंथ याद होना चाहिए। उसके बाद क्या आएगा, कोमल सर जिंदा है, कोमल सर आपको पढ़ा देंगे, अभी आपको उतना टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, आपको याद रखना है चैत, आपको याद रखना है बैसाख, आपको याद रखना है जेठ, आपको याद रखना है आषाढ़, आपको याद रखना है सावन, आपको याद रखना है यह तीजा हो गया है, इसीलिए मैं ज़्यादा भावनात्मक नहीं होता। ठीक है, तुम ही लोग के चक्कर में है। और तीजा बोल दिया, मैं भाग भगा रहा था, भगाने से याद आता है आपके लिए कौन सा, भादो। अरे यार सुनो, एकदम आखिर मूंद के नहीं पढ़ना है, ठीक है, अंधभक्त नहीं बनना है काकरो। ठीक है, आगे बढ़े क्या, ठीक। <coughs> सर के भीतर का अनुभव, हाँ कभी कभी आदमी क्या रहता है, अगर किसी जगह में जाना है उसको, जैसे आपको शिमला जाना है, आपको मनाली जाना है, आपको केदारनाथ जाना है, आपको बद्रीनाथ जाना है, आपको मालदीव जाना है, आपको स्विट्जरलैंड जाना है, आदमी पहले से रहता है कि अब जाना है, तबक जाना है, तबक जाना है, अभी नहीं गए हूँ, लेकिन वो अनुभव पहले स्वानुभव लेता है कि हाँ भैया इसने होता है। अब मेरे घर में मेरा बड़ा भाई है, फुल शादी उदी हो गया, जीवन के टेंशन्स को देखता हूँ, आहा हा, फिर जो थोड़ा बहुत रहता है नहीं, अभी पीएससी फोड़ देता, अगले साल में किसी पढ़ना बंधन में बन जाता, नहीं नहीं नहीं, जब तक डिप्टी कलेक्टर बनने के बाद एसडीएम नहीं बने हो, नहीं करना है। जीवन में थोड़ा बहुत सुख चैन बचा है, नहीं करना है, समझे, आगे पढ़ना है। ठीक, आगे बढ़े, आपको याद रखना है क्या, चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन और भादो। अरे यस नो, अब ये हो गया। ठीक, अब आपको याद रखना है क्या, कुंवार कार्तिक। अरे यस नो, आपको याद रखना है क्या, अघन। अरे यस नो, आपको याद रखना है क्या, पूस। अरे यस नो, आपको याद रखना है मांग, आपको याद रखना है क्या, फागुन। अरे यस नो, तो आपको याद रखना है क्या ये, <clears throat> ठीक, पहली याद रखना है हमारे काका को। अरे यस नो, काका, तो आपको याद रखना का और का, तो का से याद रखना है आपको क्या, कुंवार। उसके बाद का से याद रखना है आपको क्या, कार्तिक, तो आपको याद रखना है कुंवार, आपको याद रखना है कार्तिक। अरे यस नो, ठीक है। <clears throat> ठीक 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 सर, अभी सुरेंद्र पाल महोदय अभी इधर पढ़ो, आपको याद रखना है क्या? कुंवार, आपको याद रखना कार्तिक। अरे यस और नो। अब आपको याद रखना काका भी सबको हन दे रहे हैं, तो आपको याद रखना है क्या? अघन। अरे यस और नो, तो आपको याद रखना है अघन। उसके बाद पापा से याद रखना है आपको क्या? पुष्प, तो आपको याद रखना है पुष्पा। अरे यस और नो, तो आपको याद रखना पौष या इसी बोलते हैं क्या? पुष्प। अरे यस और नो। उसके बाद आता है क्या, अगर आपको कोई इनकरेज कर रही, पुश कर रही कि जीवन में कुछ करना है, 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 संदीप महेश्वरी बन जा रही है, अरे यस और नो, तो आप उसका क्या करोगे? मांग भरोगे। तो आपको याद रखना पुष, पुष से आएगा आपके लिए क्या? माघ। अरे यस और नो, तो आपको याद रखना मांग, आपको याद रखना माघ। अरे यस और नो। और लास्ट में आता है आपके पास क्या? फागुन, तो आपको याद रखना है क्या? फागुन। अरे यस और नो। सबसे पहली <clears throat> ठीक है <clears throat> सर, शादी में बुला रहे हो कि नहीं? ठीक ठीक ठीक, अभी मेरे घर वालों को कार्ड भिजवाऊंगा, उसके बाद बताऊंगा कि कार्ड बचेगा तब तो आप लोग को बोलूँगा। हम ऐसने थोड़ा ना भैया, हम ऑनलाइन फानलाइन वाले नहीं हैं आजकल ऐसे वाला से कहाँ तुम मन है ये करवाहू जी कार्ड ला छपहू ते कर ले अच्छा हम का करथन मोबाइल में बोल देथन। हमारे यहाँ सब डोकरे ढांगरे लोग भारी ईगो में रहते हैं, नहीं कोमल सर बस थोड़े ईगो में रहते हैं, इसलिए भारी ईगो में रहेंगे। हमला कार्ड नहीं दी हम जाबे नहीं करन, हमार मान सम्मान नहीं हमारी इज्जत नहीं ऐसे वाले रहे डोकरा लोग हमारे घर के। ठीक, आगे चले क्या देख रहे, आपको याद रखना है क्या? फागुन, आपको याद रखना है माघ। अब चलते हैं हमारे पहली किसके लिए। <clears throat> अब देखिए आप यहाँ है जैसे चैत्र है, तो मैं क्या बोला था आपको, हमको याद रखना है क्या? सी बी जेड, तो आपको याद रखना सी बी और जेड। अरे यस और नो। उसके बाद क्या बोला था, ये पांचवा महीना है, पहले लिख लो एक दो तीन चार और पाँच, तो पाँच से याद रखना आपको एस। अरे यस और नो। आपको याद रखना है फिर क्या, ये ए, ए तीन के बाद खत्म कर देना, ए याद रखना ए और ये याद रखना बी। अरे यस और नो, इसने नहीं याद रखोगे C B Z A B S याद रख सकते हैं, लेकिन इसमें सिस्टम बिगड़ जाता है, इसीलिए आप एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच से याद रखना एस, एस पाँच लिखोगे, पाँच जैसे कैसे बनता है एस। अब आपको मेन टास्क है, ये जनजाति पर्व का भी छोड़ देते हैं, अभी हमको याद रखना है कौन सा, ये कृष्ण पक्ष हो, दूसरा याद रखना है शुक्ल पक्ष। अरे यस और नो, इसी कृष्ण पक्ष क्या बोलते हैं पहले इसको आपको समझना पड़ेगा। अरे यस और नो, कई जन क्या छत्तीसगढ़ी पढ़ रहे हैं, लेकिन किसी फेफड़े में किसी गुर्दे में दिक्कत होता है, सर आप उनको तो इसका टर्मिनोलॉजी समझ ही नहीं आ रहा है, आपको समझ आएगा, कोमल सर पढ़ाएंगे। अरे यस और नो, आप कितने भी कई जन जो अंग्रेजी माध्यम वाले रहते हैं ना, एंग्लो इंडिया, जैसे हमको अंग्रेजी समझ आता है उनको भी हिंदी आता है या उनको छत्तीसगढ़ी आना चाहिए, कैसे वाला बात है समझो।
आप खड़े हो पिक्चर देखते हैं, पिक्चर समझ आता है कि नहीं आता, जज्बात को समझना रहता आपको थोड़ा थोड़ा, बाकी तो मैं बताऊंगा बीच बीच में आपको, लेकिन ऐसे रहता सर आप उनको अंग्रेजी समझ नहीं आ रहा। जब हमको अंग्रेजी समझ आता है तो आपको हिंदी कैसे समझ नहीं आएगा? ऐसे तो नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया से पढ़े क्या हो, कभी बाप पुरख हम नहीं बोले होंगे। आप कहीं गाड़ी चलाते चलाते ना जाना और डर लगता है ना तो हनुमान चालीसा याद आता है। हनुमान चालीसा इंग्लिश में नहीं लिखा रहता, हिंदी में लिखा रहता है। ऐसे मेरे दादाजी बोलते हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ठीक। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना है सीबीजे। अब देखो सबसे पहली होता है आपके लिए कौन सा कृष्ण पक्ष है, तो आपको याद रखना है कौन सा कृष्ण पक्ष। इसी कृष्ण, कृष्ण मतलब क्या होता है, करिया। अरे यार सुनो, बात हो रही है आपके लिए करिया, ब्लैक की बात हो रही है, इसी बोलते हैं हम लोग ब्लैक। और इसी ब्लैक को ही क्या बोलते हैं हम लोग छत्तीसगढ़ी में अंधियारी। आप चीजों कंसेप्ट को पकड़ते हुए चलो। अभी जैसे पेपर गंदा होते जा रहा है, कल के टाइम में कृष्ण पक्ष नहीं देखे, अगर अंधियारी पाख दे, ये जो पक्ष वर्ड है इसके लिए हिंदी में यूज, छत्तीसगढ़ी में यूज किया जाता है पाक। तो ये कृष्ण, कृष्ण मतलब हो रहा है अंधियारी और पक्ष मतलब हो रहा है पाक। तो अब बोलते हैं आपके लिए अंधियारी पाख। अरे यार सुनो, अभी आप देख रहे हो ये अभी तीन चार दिन पहले आप दिवाली मनाए हो। अरे यार सुनो, दिवाली समझो, इसी दिवाली को हम लोग छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं देवारी। तो आप ये देवारी समझो, देवारी कब होता है, आपके लिए कुछ नहीं दिख रहा है, मतलब कुछ है ही नहीं। अरे यार सुनो, एक ठो होता है चंद्रमा इसे गोल, यहाँ भारी टेंशन, <clears throat> ये आपको है चंद्रमा पूरा गोल। अरे यार सुनो, और एक होता है चंद्रमा इसे, अरे यार सुनो, आप समझे समझो, ये ऐसे से धीरे धीरे बढ़ते जाता है इसे देखे होगे ना, आपके भी चंद्रमा में ग्रहण लग जाता है, जो मार झगड़ा लड़ाई हो गए तो चांद से फिर दर्शन नहीं होता है ना, तो उसी के याद रखना ऐसे। तो ये धीरे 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 होके कैसे हो जाएगा, ऐसे पूर्ण रूप से क्या हो जाएगा, गोल होगा। अरे यार सुनो, जब ये पूर्ण रूप से गोल हो जाएगा, दिखाई देने लगेगा, तो इसी का ये कौन से दिन होता है, पंद्रहवें दिन। पंद्रहवें दिन क्या होता है, पूरा गोल होगा और दिखाई देने लग जाएगा, इसी को बोलते हैं पूर्णिमा। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना पूर्णिमा। अरे यार सुनो, इसी को बोलते हैं। अब देखो ये उल्टा आएगा, पंद्रह दिन कंप्लीट हो गया। अब ये पंद्रह दिन के बाद धीरे धीरे क्या होना चालू हो जाएगा, ऐसा बड़ा है, अब ये धीरे धीरे छोटा होना चालू होगा, इसे फिर और छोटा होगा, और ऐसे छोटा होते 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 एक टाइम के बाद पंद्रहवें दिन क्या हो जाएगा, दिखबे नहीं करेगा। अब जब दिखेगा नहीं तो उसी को बोलते हैं अमावस्या। अरे यार सुनो, तो इसको याद रखना है अमावस्या को, और इसको याद रखना है पूर्णिमा को। मैक्सिमम जो आपके लिए हिंदू कैलेंडर में क्या पढ़ते हैं, जितने त्यौहार पड़ते हैं वो सब पूर्णिमा के दिन या अमावस्या के दिन ही बनते हैं। अरे यस सुनो, ठीक, आगे चले क्या, ठीक है सर, हमन तो दर्शन कर रहे ना अपन चांद के, बहुत बढ़िया बात है यार, हमरे नहीं हो पाते। ठीक, आगे याद रखना है अपने का अमावस्या, आपको याद रखना है क्या पूर्णिमा। आप समझो चीजों को, ये कृष्ण पक्ष की बात हो रही है, मतलब इसमें क्या है आपके लिए पूर्णिमा ऐसे बड़ा रहेगा ये पहले दिन में, और ये पहले दिन के बाद धीरे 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 पंद्रहवें दिन में क्या होगा, दिखाई देना पूरा बंद हो जाएगा। इसी दिखाई देना बंद हो जाएगा, इसी को बोलेंगे हम लोग क्या अमावस्या, उसी को बोलते हैं हम लोग क्या अंधियारी पाख। अरे यार सुनो, अब समझो, अब ये अंधियारी पाख आ गया, अब यहाँ से पंद्रह दिन होगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक का उसको सफर तय करना है कितने अगले पंद्रह दिन में। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना है यहाँ से यहाँ, मतलब ये पहला दिन है और पहली दिन से अगर जाएंगे तब धीरे धीरे बढ़ना होगा, उसी क्या बोलेंगे पूर्णिमा। अब मेरे हिसाब से क्लियर हो गया चीज़ें बनाना। ठीक है, आगे चले गया। <clears throat> अब देखते हैं चैत्र। तो सबसे पहली तो आपको याद रखना है इसमें और क्या क्या चीज़ें होती हैं करके। ठीक है, अब देखिए मैं पूरा पहले आपको याद करा रहा हूं, मेरा मेन टास्क यही है, बाकी आपको चीजें आती है। देखिए आपको याद रखना है शुरू में क्या चैत्र, अरे या सुनो, अब देखिए इधर लिखता हूं, चलिए यहीं लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आपको याद रखना है चैत्र। अब मैं क्या बोला था, आपके पास दो ठोक आपके पास माह होता है, एक माह होता है आपके लिए कौन सा कृष्ण पक्ष और दूसरा होता है आपके लिए कौन सा शुक्ल पक्ष। होशियार लोग लिखते लिखते चलो, ऐसने याद करोगे जी छूट जाएगा, नहीं होगा याद, आपको देखना पड़ेगा, धीरे लिखना पड़ेगा। ठीक है, आगे चले क्या, तो आपको याद रखना है क्या कृष्ण पक्ष, आपको याद रखना है कौन सा शुक्ल पक्ष है। देखिए ये चैत्र पक्ष की बात हो रही है तो शुरू में याद रखना ऊपर के तीन महीने को सीधा सीधा आपको याद रखना सी बी जेड। तो शुरू के किसी के भी आपके लिए कौन सा कृष्ण पक्ष में कोई तिहार नहीं मनाएंगे, आपको याद रखना शुरू के तीन। अरे यार सुनो, उसके बाद याद रखना है कौन सा आपके लिए शुक्ल पक्ष। तो शुरू में पहले ही महीना चैत्र में क्या आता है आपके लिए नवरात्रि, शुरू के नौ दिन नवरात्रि। अरे यार सुनो, आगे बढ़े क्या, उसके बाद याद रखना बी, बी से याद रखना है कि आपके लिए अभी क्या हो गया है, लड़का और लड़की दोनों का शादी करने का उम्र कितना हो गया, इक्कीस साल हो गया है क्या, पहले अट्ठारह साल था क्या, अब दोनों जेंडर इक्वलिटी के हिसाब से इक्कीस साल कर दिए क्या। अरे यार सुन, अट्ठारह साल में बारहवीं पास करो, तीन साल अति करो और अति करने के बाद अक्ति करो। अरे यार सुनो, ऐसे बोला जाता है। तो आपको याद रखना बी ए, तो बी से याद रखना यहाँ पे क्या आएगा, बैसाख। अपने बाई के साख को रखना है ऐसे बोल रहे हैं, तो अ से याद रखना यहीं पे क्या आता है, अक्ति।
तो अक्ति याद रखना है, इसी को बोलते हैं हम लोग हिंदी में क्या, अक्षय तृतीया। अरे या सोनो, तो आपको याद रखना अक्षय तृतीया, ठीक है जी। तो आपको याद रखना चैत्र में कृष्ण पक्ष में कुछ नहीं होता, बैसाख में क्या कृष्ण पक्ष में कुछ नहीं होता, उसके बाद आता है ज्येष्ठ या आता है जेठ। तो जेठ में भी कृष्ण पक्ष में कोई भी पर्व नहीं मनाया जाता। अरे यस और नो, आगे चले क्या, देखिए <clears throat> सर यस और नो क्यों बोलते हो? काबर की मोला अच्छा लागथे, काबर मोला इससे लागथे तुमन उंघावत रहिथव, सूत जाथव, तुम्हार मन के एतिल कुछ बोहावत हे, एतिल कुछ बोहावत हे, एतिल कुछ बोहावत हे, थोड़ा रहो नहीं सर पढ़ावत हे, इसने सूतत नहीं है, उंघावत नहीं है, जपर्रा कस नहीं जाता ना, ऐसे कर बीच बीच में आ, आ, जो माचिस काड़ी रहता है उसको आंखें में डाल लिया करो, अगर क्या रहा है नींद आ रहा है करके, और नहीं चाह रहा है तो अपने दाई को अपने दादा को बुलाओ, एक एक झापड़ मारने के लिए बोलोगे तो उससे क्या होता है, दिमाग में धीरे से चेतना का विकास होता है, ठीक है। आगे चले क्या <coughs> सर इंग्लिश कैलेंडर में कौन सा मंथ बोलेंगे? इंग्लिश और हिंदी मैच नहीं करता, इसका कोई ऐसा नहीं रहता कि ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे करके, ठीक है। आगे चले, आपको याद रखना है जेठ, जेठ को याद रखना है कृष्ण पक्ष में, आपको याद रखना है शुक्ला पक्ष। अरे या सुनो, इसमें डेट डिफाइन नहीं रहता कि सर इस बार 10 तारीख को चालू हो रहा था अगले बार भी 10 तारीख को खत्म होगा। हम लोग हिंदी वाले, हमारे पास 13 भी महीना हो जाता है, कई बार 11 भी महीना हो जाता है। हिंदी वाले भारी अलग लोग हैं, 5000 साल पुराना कैलेंडर है हमारा, ठीक है। आगे चले क्या, आपको याद रखना है क्या बैसाख, आपको याद रखना है जेठ, आपको याद रखना है जेठ। अरे या सोनो, तो आपको याद रखना जेठ, मुंह ढक की रस्म होता है नहीं, ये हमारे जेठ है, हम एक सामने हम नहीं जान। हमारे यहाँ जेठ में कोनो पर्व नहीं मनाया जाता, पहले बता देता हूँ आपको, समझे। आपको याद रखना है क्या आषाढ़। अब आ गया आषाढ़, अब हो गया है क्या, आप अपने बेबी के साथ, अपने सोना के साथ, अपने बाबू के साथ, अपने रोना के साथ, अपने धोना के साथ, अपने जादू के साथ, अपने टोना के साथ आप कहीं न कहीं घूमने जाओगे। किससे जाओगे? तो आपको याद रखना रथ से जाओगे। तो आपको याद रखना आषाढ़। किसी चीज का आड़ लोगे कि मेरे किसके साथ घूमने जाना मांगता है, तो किसका आड़ लेके जाओगे? अपन जा रहा है तो रथ यात्रा देखने के लिए, रथ यात्रा में वो भी आ रही है, रथ यात्रा में मैं भी जा रहा हूँ, आड़ हो गया, बहाना हो गया, उसकी बात कर रहा है। तो आपको याद रखना रजुतिया बोला जाता है या इसी बोला जाता है आपको हिंदी में रथ यात्रा। तो आपको याद रखना रजुतिया, आपको याद रखना है रथ यात्रा। अरे या सोनो, ठीक है, आगे बढ़े क्या, <clears throat> आगे चले तो आपको याद रखना है क्या रजूतिया, आपको याद रखना है या रथ यात्रा। अब आया सावन, ये सावन के ऊपर तो पूरा ये जितना आपके लिए अरिजीत सिंह है और जितना आपके लिए जुबिन नौटियाल है, जितनी श्रेया घोषाल है और जितनी आप लोग की नेहा कक्कर है, सब इसी के ऊपर गाना गा रहे हैं। नाम है इसका सावन। अरे यार सुनो, सावन आया है वाला गाना सुने होंगे, यही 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 सावन की बात कर रहा है। अरे यार सुनो, अब ये सावन आ गए, सावन में आए बाएं पानी गिर रहा है। अब वो बोल रही है कि मुझे अपने घर से ले चलो, मुझे न-, जंगल सफारी जाना है, मेरे कोटमी सोनार जाना है, मेरे कानन पेंडारी जाना है, मेरे मैत्री गार्डन जाना है। अरे यस सुनो, मेरे सुकमा के आपके लिए साइंस पार्क में जाना है, मेरे सेमरा ग्राम में जाना है। अरे यस सुनो, ऐसे होता है कि नहीं, मेरे को अंबिकापुर जाना है, मेरे को रामगढ़ की पहाड़ी देखने जाना है। अरे यस, सावन है, बारिश हो रहा है, आदमी बारिश में भारी घूमने का मन लगता है, तब याद रखना वो बोल रही हर के ले जाओ। जैसे सीता का क्या हुआ था, हरण हुआ था ना माता सीता का, तो आपके यहाँ बोल रहे हैं आप राम नहीं हो रावण है, उसीलिए आपको बोल रहे हैं कि मेरे घर के ले जाओ। तो आपको याद रखना सावन, सावन से याद रखना है क्या, हर के ले जाओ, तो आपको याद रखना क्या, हरेली। अरे यार सुनो, हरेली, हरेली लिखा है क्या, हरियाली तो कहा जाता है ना, जहाँ है हरियाली वहाँ है खुशहाली। अरे यार सुनो, तो उसको लेके जाओ बढ़िया घूमने, ऐसे बोल रहे हैं। क्लियर, आगे चले क्या, तो आपको याद रखना है चीज़ों कैसे याद होना चाहिए। अगर ये काम हो गया आपके लिए 50% प्रश्न यहीं से आता है कि फलाना कौन से माह होता है, इसीलिए आपको घोर घोर के पिचार पिचार के आपको पढ़ा रहा हूँ, समझे। आगे चले क्या, ठीक है, क्लियर। आपको याद रखना है सावन। अब ये सावन खत्म। <clears throat> अब मान लो क्या हुआ, सावन में गए, अब आप बल्कि उसको बोलते हो कि ते सांप हराज मोर जिंदगी में मोला भारी डसा था करके। अरे यार सुनो, पांचवा महीना चल रहा है, एक दो तीन चार और पाँच। अरे यार सुनो, आपके पास जब सावन में मरे ये पानी गिर रहा है, आपको मैं क्या पढ़ाया हूँ, भूगोल पढ़ाया हूँ। भूगोल में वर्षा सर्वाधिक वर्षा किस माह में होता है, इसी सावन में होता है, अगस्त में होता है, बताएं कि नहीं बताएं। तो आपको याद रखना है पांचवा महीना, तो आपको याद रखना है क्या आपके लिए शुक्ल पक्ष पंचमी। तो आपको याद रखना है शुक्ल पक्ष पंचमी के दिन हम लोग क्या मनाएंगे, नाग पंचमी। अभी इसका तिथि नहीं बताया हूँ, तिथि सबका बताऊंगा, आपको याद रखना नाग पंचमी। अरे यार सुनो, तो नागिन तय मोर नागिन मैं तोर सफेरा, ठीक है। और अपन तो पीएससी नहीं निकल लाते तो हमन कहीं कहीं अपन बना ले वो डेरा। अरे यार सुनो, बेजा कब्जा करके जीवन जीना पड़ेगा, नहीं तो अभी टाइम है पीएससी निकाल लो, ठीक है। आगे बढ़े क्या, आगे चले, तो आपको याद रखना नाग पंचमी। अरे यार सुनो, अब ये पंचमी है तो पंचमी किसके बाद आता है, चतुर्थी के बाद। तो चतुर्थी और पंचमी दोनों जोड़ोगे तो क्या आएगा, नवमी। तो आपको याद रखना है क्या, नवमी। तो आपको याद रखना पंचमी, आपको याद रखना नवमी। जब क्या करोगे, हरियाली आए बाय पानी गिर रहा है, तब क्या करोगे आप, थोड़ा सा भोजली, भू के जल को, पानी के जो आपके जमीन के जल को टेस्टिंग करने का आप क्या करोगे, कोशिश करोगे। तो आपको याद रखना है क्या, यहीं पे आपको याद रखना है भोजली, कि भूमि का जो जल है उसको अपन क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। तो हरेली आए बाय पानी गिर रहा है तभी भोजन, भूजल, भू, किसके जमीन के जल को अपन क्या करेंगे, नापने की कोशिश करेंगे। याद आ रहा है आपको? आपको ऐसे याद होना चाहिए। अभी सबका डिटेलिंग देखेंगे, ठीक है। आगे चले क्या? <clears throat> ठीक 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 ठीक, आगे चले क्या? <clears throat> अब देखिए आपको याद रखना है, इधर आपको याद रखना है क्या, नवमी। अब देखिए अब आ गए आपके लिए भादो। आप ये बोल रहा है कि हरियाली आ गया और मेरे को भगा के ले चलो, ऐसे बोल रहा है, भागो। अरे यार सुनो, ये इसमें याद रखना है आपको प्रथमा, आपको इसी में याद रखना है द्वितीय, आपको इसी में याद रखना है क्या तृतीया, इसी में याद रखना है चतुर्थी। चतुर्थी के बाद याद रखना है प्रथमा, एक को याद रखना, दो को, दो के बाद चार और चार के बाद छः और छः के बाद याद, याद रखना आठ। एक के बाद क्या याद रखना है दो, दो के बाद चार, चार के बाद छः और छः के बाद याद रखना है आपको आठ। अरे यार सुनो, ठीक, आपको याद रखना इसी में आएगा कमरछठ। अरे यार सुनो, पहली याद रखना, पहली दिन पहला वर्ल्ड कप जीते, फिर वर्ल्ड कप कब हो गया, अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कितने में होता है, दो साल के गैप में, तो आपको याद रखना है चतुर्थी, आपको याद रखना षष्ठी, आपको याद रखना अष्टमी, तो इसी में होता है जन्माष्टमी। अरे यार सुनो, अब मैं क्या बोला था कि कोई भी अगर पक्ष रहता है तो मैक्सिमम कितने दिन चलता है जी, बताए थे क्या, बताए थे क्या, बताए थे क्या, पंद्रह दिन चलता है। तो आपको याद रखना आठ दूनी कितना होगा सोलह, लेकिन हमारा मैक्सिमम हम कहाँ जा सकते हैं पंद्रह, तो हमको याद रखना पंद्रहवें दिन हम लोग क्या मनाएंगे, पोला, मतलब अमावस्या के दिन क्या मनाएंगे, पोला। हम लोग ऐसे बोलते हैं तीजा पोरा, तीजा पोरा, तीजा पोरा। होशियार लोग पहली पोला आता है, बाद में तीजा आता है। तो तीजा कब आएगा, इसका पंद्रहवा दिन खत्म, उसके बाद पहली दिन, दूसरे दिन, तीसरा दिन, तीसरे दिन आता है, इसीलिए उसका नाम है तीजा। तो पोला के तीसरे दिन पड़ता है, इसीलिए उसको क्या बोला जाता है, तीजा। तो आपको याद रखना है शुक्ल पक्ष आपके लिए भादो शुक्ल पक्ष तृतीया के दिन, इसी दिन पड़ता है हमारे यहाँ तीजा। अरे यार सुनो, तो ये तीजा बिल्कुल कैसे तिहार है पता है आपको? उपास, उपास के बाद होता है धांस। पहली हम लोग पहली धांस लिए रहते हैं छत्तीसगढ़ में, महिलाओं लोग को देखना, करू भात खाने जाएंगे और एक ठन पेट है और चार जन घर दस जन घर खाने के लिए जा रहे हैं और पेट दे। अब इतना खाने के बाद अगले दिन आदमी खा ही नहीं सकता ना, तब अगले दिन रहते हैं उपास। और वैसे बोल रहे हैं हम तो हमारे पति बर उपास सबन। अरे यार तो निब्बा निब्बी मन नहीं रहे, पहली बता देता हूँ, सिर्फ जेकर शादी हो रही थे तेन मन रखते हो तीजा को उपास ला। ठीक, आगे बढ़न का। ठीक, अब चलिए भाई <clears throat> जो हमको पढ़ना है हम उसके लिए चलते हैं। पहला चीज याद रखना है हमको कौन सा, नवरात्रि। ठीक है, पहली थोकन देख लो इसको, का का पढ़ना है अपन को। अब याद रखना है, मैं क्या बोला था आपको, पहली महीना में नहीं पड़ता, दूसरे महीना में नहीं पड़ता, तीसरे महीना में नहीं पड़ता है। वट सावित्री बाद में देखेंगे, पहले बता दिया हूँ। गंगा दशहरा भी नहीं बताया हूँ, इसको भी छोड़ देना है, बाद में बताएंगे इसको। हमारे फार्मूला के हिसाब से चलो, हम क्या बोले थे, पहली महीना में नवरात्रि पड़ता है, दूसरे महीना में अक्ति पड़ता है। तो देखिए ये दूसरा महीना, तो दूसरे महीना में तीसरा दिन याद रखना, और आपके लिए याद रखना चौथे महीना, चौथा महीना में दूसरा दिन, ये है हमारे लिए तीन। तो आपको याद रखना है तीन, तीन के ऊपर में तीन लेना है और तीन के नीचे आपको क्या लेना है, दो, जस्ट उल्टा है।
नीचे में तीन आना था, ऊपर में दो जाना था, तो हम लोग ऊपर में तीन लिए, नीचे में दो लिए। तो आपको याद रखना बैसाख शुक्ल पक्ष तृतीया के दिन अक्ति पड़ेगा और आषाढ़ द्वितीया के दिन आपके लिए क्या पड़ता है, रजुतिया। अरे या सुनो, मैं क्या बोला था, शुरू के चार महीने में कोई हम लोग त्योहार, सॉरी शुरू के चार महीने में कृष्ण पक्ष में कोई त्योहार नहीं होता। अब आ रहा है आपके लिए कौन सा, सावन। सावन मतलब क्या बोला इसी को, श्रावण। तो इसी में क्या हो रहा है, हरेली। तो ये कौन सा दिन है, पंद्रहवा दिन है। पंद्रहवा दिन को हम लोग क्या बोलते हैं, अमावस्या। इसी अमावस्या में क्या मना रहे हैं हम लोग, हरेली। अरे यार सुनो, आगे समझ आ रहा है। उसके बाद अभी पूरा पढ़ेंगे अपन। याद रखना पंचमी, पंचमी में क्या बोला था मैं, नाग पंचमी बना रहे हैं करके। उसके बाद क्या बोला था, नवमी, पांच चार जोड़े थे क्या, तब क्या आता था नवमी। नवमी के दिन क्या होता है, भोजली रोपण। उसके बाद याद रखना पूर्णिमा, पूर्णिमा के दिन हम लोग क्या मनाते हैं, रक्षाबंधन। रक्षाबंधन जिस दिन होगा उसके अगले दिन हम लोग क्या करते हैं, भोजली विसर्जन। उसके बाद क्या बोला था मैं, पहला, चौथा, छठवां और आठवां। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना ये अमावस्या इधर भी लिख रहा है लेकिन व्हाइट कलर के वजह से दिख नहीं रहा है, तो ये पंद्रहवा। तो आपको याद रखना है प्रथमा के दिन आपके लिए भोजली विसर्जन, चतुर्थी के दिन बहुरा चौथ, जो आपके लिए षष्ठी के दिन याद रखना है कमरछठ, और आपको याद रखना है क्या, अष्टमी के दिन आठे कन्हैया, पंद्रहवें दिन में होता है आपके लिए कौन सा, पोरा। आपको याद रखना है तृतीया के दिन होगा तीजा, और आपके यह याद रखना है कौन सा, गणेश चतुर्थी। ये हो गया आपके लिए पूरा कार्यक्रम। अब चलते हैं एक एक ठो पढ़ने के लिए। <coughs> देखो आपको बैकग्राउंड में बहुत टाइम लगेगा भाई, चीज़ों को याद करने में, पढ़ने में कोई टाइम नहीं लगेगा, लेकिन जहाँ से प्रश्न की प्रकृति जैसी होती है हमको उसके हिसाब से चलना होता है। क्लियर? आगे बढ़े क्या आप, देखिए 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 देखिए। अब याद रखना नवरात्रि। अरे या सुनो, नवरात्रि कौन कौन देखे हो? बाप पुरखा हम नहीं देखे उन लोग मेरे को बताया सर अपन कभी अपने जीवन काल में नवरात्रि नहीं देखा है करके। कैसे नहीं देखे होगे? ऑक्सफोर्ड में अपन कैम्ब्रिज वैम्ब्रिज में पढ़ के आए क्या, वहाँ नवरात्रि नहीं बोलते क्या? ठीक है, होशियार लोग सब के सब नवरात्रि देखे हो। ठीक, आगे चले क्या? <clears throat> ठीक है माही मिर्जा, आपका कुछ नहीं हो सकता, आपको पढ़ना पड़ेगा। ऐसने अगर सोच रहे हो ना कोमल सर से अगर आप नहीं पढ़ पाए तो आपके लिए भारी दिक्कत वाला बात है, पहले से बता दे रहा हूँ, आप बहुत दिक्कत में हो। ठीक, आगे चले क्या, आपको याद रखना नवरात्रि। नवरात्रि कब कब आता है? अरे यार सुनो, तो आपके लिए आता है सबसे पहली कब में, चैत्र में, और दूसरे आता है आपके लिए कब, कुंवार में। अरे यार सुनो, चैत्र और कुंवार में पहले हम लोग क्या पढ़ते थे, कृष्ण पक्ष, दूसरा क्या पढ़ते थे, शुक्ल पक्ष। तो ये दोनों किस में आता है, शुक्ल पक्ष। आपके लिए कब, प्रथमा से लेकर आपको याद रखना है नवमी तक। अरे यार सुनो, कई लोग ये भी बोलते हैं सर नवरात्रि है तो कैसे करबो, नवरात्रि है पहले ही बोल रहा है कि नौ दिन रहेगा। कई होशियार लोग सर कितना दिन चलेगा, नवरात्रि है आपके लिए पांच दिन का चल रहा है, दस दिन का चल रहा है, एक आध दिन में होता है तो डे रिपीटिशन हो जाता है, या दो ठोक दिन एक में पड़ जाता है, तब कभी आठ दिन का हो जाता है, कभी दस दिन का हो जाता है, समझे। आगे चले क्या, <clears throat> सर मैं यो कांडस पढ़ रहा हूँ, बहुत सही बहुत सही। आपको याद रखना है क्या चंद्र, चैत्र, चैत्र और कुंवार में शुक्ल पक्ष में प्रथमा से नवमी तक होता है आपके लिए क्या नवरात्रि। अब समझो क्रोनोलॉजी बहुत ध्यान से समझो। अगर आप प्रीलिम्स का तैयारी कर रहे हो, आप मेंस का तैयारी कर रहे हो, आपके लिए क्या क्या चीज़ें होती है, मैं जितनी चीज़ें बता रहा हूँ उतना पढ़ लेना। सबसे पहले याद रखना आपके लिए प्रथमा पहली दिन होता है आपके लिए क्या, बिरही फिलोना। बिरही फिलोना कई लोग नहीं सुने होंगे, अरे सर अपन तो कभी सुना ही नहीं था करके। बिरही फिलोना क्या होता है होशियार लोग, जब आपके घर कभी नवरात्रि के लिए कार्ड आएगा उस कार्ड में दिखना पूरा ऐसे कार्यक्रम रहता है नौ दिन का, पहले दिन लिखा रहता है बिरही फिलोना। ये बिरही का मतलब क्या चीज़ होता है ये समझना, जो स्थानीय अनाज रहता है उसका बीजहा, जो हम लोग बोलते हैं ना बीजहा जो बोलते हैं हम लोग खेत में, उसी को बोलते हैं स्थानीय अनाज होता है। वो बीजहा होता है जो अगले साल अपने क्या करना है, रोपण करना है, लगाना है हमारे खेतों में, उसकी बात हो रहा है, इसको बोलते हैं बिरही। तो अपन क्या करते हैं, एक ठो बाल्टी रहेगा मान लो ऐसे, ठीक है, इसी में पूरा दाना कैसे डाल देंगे <clears throat> और ये पहले से क्या रहेगा, इसमें पानी रहेगा और पानी के साथ आप क्या कर दिए, इस बीज को डाल दिए। बीज मतलब हो रहा है सीड, अंग्रेजी माध्यम वाले हमारे आंग्ल भारतीय लोग के लिए बोल रहा हूँ, ये बीजहाक बोलते हैं हमारे लिए क्या सीड। वो जो सीड है, अब ये सीड किसका किसका होता है ये इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग के क्या होता है स्थानीय अनाज में, मान लो कभी हम लोग क्या बो दिए धान, इसी में रहता है गेहूँ, इसी में रहता है आपके लिए क्या जौ, आपके लिए इसी में रहता है क्या अरहर, इसी में रहता है क्या आपके लिए चना, <coughs> ये सब चीज़ों को बोलते हैं ना जी। तो वही को क्या करते हैं, बोलते हैं। आप देखना पहले दिन नवरात्रि कोई भी बो सकता है। तो क्या रहता है, एक आपके पास वाटर कंटेनर रहेगा, वो कंटेनर में आपके लिए वाटर रहेगा और उसी में क्या करते हैं, सीड को डाल देते हैं, उसी में बीजक डालते हैं। अरे यार सुनो, दिन भर क्या होगा, वो पहली आराम से भीगेगा। और जब शाम को आप जाते हो तो शाम को आपको क्या दिखता है, ऐसा टोकरी बना हुआ रहता है, आप देखे होगे आपको मेड़े टाइप का, खेत टाइप का ऐसा क्यारी रहता है। अरे यार सुनो, अब एक क्यारी में इसी बोते हैं, आप भी उसको छिड़क सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना है ये, अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना है, इसी में पानी भरा रहेगा, इसी में बीज रहेगा। अब इस बीज को निकाल रहे हैं कब में, संध्या काल में। संध्या काल में शाम के समय उसको निकालेंगे, दिन विन में नहीं डालते होशियार लोग, पहले वो दिन में उसको डालेंगे, वो क्या होगा, पानी में भीगेगा। शाम को उसको निकालेंगे और ये जो क्यारी बना रहता है उसी में जाके उसको डालेंगे। अरे यार सोनो, आ, सर मिट्टी रहेगा क्या, तो मिट्टी नहीं रहेगा तो बोगे किसमें होशियार लोग, क्यारी रहेगा आपके लिए, टोकरी रहेगा, बांस की टोकरी, उसमें तो रहता है ना मिट्टी। अब उसको भी बताना पड़ेगा सर मिट्टी में बोते हैं कि पानी में, पानी में कैसे उगेगा गा, इतना तो हमारा कॉमन सेंस होना चाहिए। तब याद रखना है आपको मिट्टी, उसी मिट्टी में क्या करेंगे, उसको डालेंगे और मिट्टी में डालने के बाद जो स्थानीय अनाज होगा उसका अंकुरण चालू होगा। अरे यार सुनो, अब देखें <clears throat> ये अक्ति आ गया, भारी टेंशन वाला बात, आपको याद रखना। अब प्रथमा के दिन क्या हो गया, आप बिरही फिलो दिए। प्रथमा, प्रथमा के दिन क्या हुआ, आप बिरही फिलोए। अब बिरही फिलोना, अब उसी प्रथमा के दिन में ही क्या होता है, अगर आप पढ़ रहे हो कौन सा चैत्र नवरात्रि, सॉरी चैत्र नहीं, अगर आप पढ़ रहे हो कौन सा कुंवार नवरात्रि, अगर चैत्र में भी पढ़ रहे हो तो कहीं कहीं क्या होता है, माता का स्थापना किया जाता है। तो आपको याद रखना, जब हम लोग कुंवार वाला पढ़ते हैं, अभी वाला जो निकला है उसी क्या बोलते हैं कुंवार। तो ये कुंवार में क्या होता है, दुर्गा माता की स्थापना करते हैं ना। अब ये दुर्गा माता की स्थापना करे या फिर माता स्थापना करेंगे तो जिस रूम पे जाओगे आप, जहाँ पे क्या किया रहता है, इसको बो, बोया रहते हैं, तो उसको याद रखना उस रूम को क्या बोलते हैं। उस रूम में जब जाएंगे तो यहीं पे क्या होता है, माता का सेवा करते हैं, माता की पूजा करते हैं। अब ये माता की पूजा करते हैं तो जो गीत गाते हैं, गीत, इस गीत को बोला जाता है क्या, जस गीत। तो आपको याद रखना इसी क्या बोलते हैं, जस गीत। अरे या सुनो, इसी को बोलते हैं जेवारा गीत, या इसी को बोला जाता है आपके लिए कौन सा, जवारा गीत। अरे या सुनो, आपका एरी राम तेरी राम मेरी राम सबका राम सबका श्याम राम नाम। अरे या सुनो, ये आपके लिए जस गीत को जवारा गीत अलग बोलता है, जवारा गीत अलग बोलता है, जस गीत अलग बोलता है। जस गीत एक ही होता है, पहले से बता दे रहा हूं आपको। तो आपको याद रखना है क्या, जस गीत, तो जस गीत बोलते हैं भैया, ठीक है। आप जस गीत सुने होंगे, मैया ला निंदिया नहीं लागे मैया ला क्या क्या दुनिया भर का गाना चलता है ना, तो वो सब गाना जो होता है दुकालू यादव लोग जो गाना गाते हैं उसी गाना को बोला जाता है आपके लिए जस गीत। तो जस गीत ही जवारा गीत होता है, उसी जवारा गीत बोलते हैं। अरे या सुनो, और इसी को सेवा गीत बोलते हैं। तो इसमें जो पूजा करते हैं तो इसको याद रखना है, जो पूजा होता है माता की पूजा, उसको बोलते हैं सेवा, पूजा करना नहीं बोलते। आप लोग अगर मेंस में लिखोगे तो मेंस के हिसाब से भी तैयार करो इसको, ठीक है। आगे याद रखना, ये पूजा क्या बोलते हैं, सेवा। और जो पूजा करने के लिए गीत गाते हैं उसी को बोलते हैं जस गीत, उसी को बोलते हैं सेवा गीत। यही आपके लिए। अगर जवारा बोल रहे हैं उस रूम में गाएंगे तो उसको जवारा गीत बोलेंगे, अगर हिंदी में बोलेंगे तो इसी को बोलते हैं जवारा गीत। अरे यार सुनो, है चारों एक ही चीज है, वो किसका, माता का ही पूजा करते हैं। ये माता के लिए ही तो कर रहे हैं क्या, इसको समझ आया, ठीक है। अब एक जन आदमी रहता है, ये क्या करता है, पूरा जितना पूजा होगा उसका देख रेख करते हैं, इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, पंडा। तो एक जन आदमी रहता है पंडा, पंडा पूरा नौ दिन क्या करता है, ये जो आपके लिए क्या होता है, जवारा का रोपण होता है।
जंवारा का रोपण तथा माता की पूजा करने के लिए एक आदमी का परमानेंट यहाँ पे क्या होता है, अपॉइंटमेंट होता है, नियुक्ति होता है उसी आदमी को, ठीक है। जैसे हमारे पास राष्ट्रपति होता है ना, वही क्या करता है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है, वैसी हर एक दुर्गा मंडली रहेगा, जिसके घर जंवारा बोएंगे उनका एक मंडली रहेगा, वो एक आदमी को क्या करेगा, नियुक्त करेगा, और वो आदमी पूरे नौ दिन रहेगा, उसी को बोलते हैं आपके लिए क्या, पंडा। और पंडा पूरे नौ दिन जंवारा का देख रेख करेगा और माता पूजा में क्या करेगा, <clears throat> अपना <clears throat> भागीदारी देगा। समझ आया आपको? आपको याद रखना है एक आदमी पंडा, ठीक है। अब होता है आठवें दिन। आठवें दिन क्या होता है, यज्ञ होता है। अरे यस और नो। और नौवें दिन याद रखना, नौवें दिन क्या होता है, नवरात्रि का विसर्जन होता है। तो आपको याद रखना है नवरात्रि का विसर्जन। अब ये नवरात्रि का विसर्जन मतलब इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, जंवारा का विसर्जन। तो आपको याद रखना जंवारा का विसर्जन करेंगे। अरे यस और नो, जंवारा का विसर्जन करने के लिए जाएंगे। अब देखिए जंवारा का विसर्जन करने जाएंगे तो यहाँ पे भी आपके लिए दो ठो नेंग आएगा। वो दोनों नेंग को समझना है कि वो दोनों नेंग हमारे पास क्या होता है। सबसे पहले होता है आपके लिए क्या, बाती का बूझना। बाती का बूझना आप लोग देखे होंगे, जब क्या होता है जंवारा ठंडा होने के लिए जाता है तो आपके पास क्या होता है, इसे मुड़ी में धरे रहते हो क्या, वो उस चीज को याद रखना, उसको क्या बोलते हैं, उसी को बोलते हैं ज्योति। तो आपको याद रखना ज्योति। तो ज्योति बुझना बोले चाहे आपको बोले बाती का बुझना, ये आपके लिए क्या माना जाता है, अशुभ माना जाता है। तो आदमी लोग क्या होता था पहले बदना बदते थे कि अगर मोर दस झन टूरी होई या दस झन टूरा होई या एक कोरी लइका होगा तो मैं क्या करूँगा, नवरात्रि बोऊंगा। किसी के लइका नहीं हो रहा है तो बोल रहा है, तो मन्नत मांगते थे अलग अलग कि झन का लइका क्या है, भारी उद्दंग है तो ये सुधर जाएगा, भगवान इसको सद्बुद्धि देना। कई लोग सोच रहे हैं कि हमारा लड़का सही में तैयारी करत धन नहीं करत है, तो उसके लिए क्या करें, नवरात्रि बद रहे हैं कि इसका अगर पीएससी निकलेगा, ये डिप्टी कलेक्टर बनेगा, ये डीएसपी बनेगा, तब हमन हमारे घर में का बोलबो, एक बार नवरात्रि बोबो, एक बार जंवारा बोबो। तो वही जंवारा है। तो ये बत्ती बुझना नहीं चाहिए, पूरा कहाँ के विसर्जन होते तक। और तालाब में जब विसर्जन करने जाएंगे, न, न, नदी में जब विसर्जन करने जाएंगे तो वहाँ से आएंगे कहाँ तक, घर तक, तब तक ये बात बूझना नहीं चाहिए, नहीं तो अशुभ आपके लिए। जो जिस काम के लिए आप क्या किए थे, इसको जंवारा बोए थे, वो सफल नहीं माना जाता, ठीक है। आगे चले क्या, अभी भी मन्नत मांगते हैं, ठीक है, आगे चले। अब आपको याद रखना है, इसी में होता है क्या, जंवारा बदना। अब ये जंवारा बदना क्या होता है, अभी आपको मेंस में ये पूछ रहा है ये सब चीजें, इसलिए आपको बता रहा हूँ, इतना डिटेल में नहीं मैं नहीं बताता, ठीक है। आपको याद रखना है क्या जंवारा बदना क्या होता है। जैसे क्या होता है, पहली डोकरा लोग इधर ऐसे क्या करे रहते हैं, बीड़ी खोचे रहते हैं, बढ़िया एकदम फड़ में बीच में बैठे रहेंगे गाँव चौक में, और कुछ काम धाम नहीं रहता है डोकरे लोग को, बढ़िया सबके घर का चारी चुगली करते रहेंगे वहीं पे करके, फिर बढ़िया इसे धीरे बीड़ी निकालेंगे और सुलगाएंगे।
तो ऐसे ये कान में इस टाइप का ऐसे करे रहते हैं ना, आप बढ़ई लोग को देखे होगे, कारपेंटर लोग को देखे होगे, यही पेंसिल को ऐसे रखते हैं, खोज के फिर अपना कार्यक्रम करते रहते हैं। सेम टू सेम क्या करते हैं, जो जंवारा होता है वो एक दूसरे कान में ऐसे डालते हैं, एक दूसरे कान में डालते हैं। उस दिन से वो व्यक्ति कोई भी उम्र का हो सकता है, ऐसे नहीं है कि साठ साल का डोकरा किसी तीन साल की छोकरी के साथ नहीं बस सकता, या फिर चार साल का डोकरा दस साल के लड़के के साथ नहीं कर सकता करके। तो याद रखना, ये मित्रता का प्रतीक होता है, मित्रता का प्रतीक होता है। तो ये जो जंवारा का विसर्जन होता है वो सब के सबको क्या नहीं करते, ठंडा नहीं करते, कुछ जो जंवारा होता है उसी टोकरी में फिर भर के ले आते हैं। और जब प्रसाद के साथ क्या किया जाता है, उसको वितरण किया जाता है, तो एक दूसरे कान में खोचेंगे और एक दूसरे कान में खोच के क्या बोलते हैं, आज से ते मोर दोस्त आ रहा, तोरा मोर दोस्ती। जैसे जया और वीरू टाइप का हो जाता है पूरा दोस्ती, उसी को बोलते हैं मित्रता का प्रतीक, उसी को बोलते हैं क्या, जवारा बदना। तो आपको याद रखना है क्या, जवारा बदना। अरे यस नो, इसमें ना कोई धर्म देखा जाता है, ना कोई जात देखा जाता है, ना कोई उम्र देखा जाता है। तो ये है छत्तीसगढ़ में मित्रता का प्रतीक, आपको याद रखना जवारा बदना। क्लियर जी? तो ये है आपके लिए पूरा नवरात्रि। नवरात्रि के बाद चलते हैं, हम लोग पढ़े थे अगला अक्ति, ये हो गया अक्ति। <clears throat> ठीक है, आपको कुछ दिखाई दे रहा है? आप भारी मन में लड्डू फूटा होगा, सर एक ठा दो ठा दस ठो लड्डू फूटा, इसी दिन के लिए तैयारी कर रहा हूँ जिस दिन मेरा पीएससी निकलेगा, जिस दिन मैं डिप्टी कलेक्टर बन जाऊंगा, जिस दिन मैं डीएसपी बन जाऊंगा, उससे क्या सर पूरे उसका खानदान से शादी कर सकता हूँ मैं, उस दिन का इंतजार कर। लड़के लोग के मन में भारी सारा रहता है नहीं, वो बताएंगे नहीं आपको, लेकिन किसी की इंतकाम लेना है, किसी को और कुछ करना है, किसी को और कुछ करना है। और मैं अभी थोड़े देर पहले बोला था कि अब शादी की उम्र कितना हो गया आपके पास, इक्कीस साल। पहली लड़का इक्कीस साल, लड़की अट्ठारह साल, दोनों की शादी हो जाए। नहीं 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 नहीं, आप बोले जेंडर इक्वलिटी मांगता है उनको पूरे समाज में। इक्कीस साल में अपने पास क्या होने वाला है, शादी होने, इक्कीस साल में शादी होने वाला है। अब दोनों कोई चल दे बीए करने, कहाँ गए बीए करने, कहाँ गए बीए करने। तो आपको याद रखना है बीए करने, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग नहीं हो सक रहा है इनसे, ये कर रहे हैं बीए। तो बी से याद रखना है कि आपको बैसाख, और अ से याद रखना है आपके लिए क्या, अक्ति। तो अक्ति कब मनाया जाता है, सबसे पहले तो आपको याद रखना है कब मनाया जाता है आपके लिए बैसाख। अरे यार सुनो, अब आप बाई कितना मेंटेन कर सकते हो, बाई एक ही मेंटेन कर सकते हो, दो या तीन नहीं हो सकता। अरे यार सुनो, तो ये अपने आप में एक है और ये अपने आप में दो। अरे यार सुनो, एक और ये दो। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना है क्या, आपको याद रखना है तीन। तो आपको याद रखना बैसाख शुक्ल पक्ष तृतीया की तिथि में किया जाता है, आपके लिए अक्ति मनाया जाता है, आपको याद रखना है अक्ति। अरे यस सुनो, आप समझो, <clears throat> घर वाले आपको एटीएम केटीएम लेके दे दिए, अब वो आदमी फुल निब्बा टाइप छपरी स्टाइल में एकदम फुल घुमा रहा है लोगों को। अब जिसको घर वाले सोच रहे थे कि ये हमारे घर का चिराग बनेगा, वही घर का आदमी पूरा बत्ती बुझाने में लगा हुआ। अब घर वाले देख लिए कभी उसका बाप गया है बढ़िया अपनी अपने बाइक साथ, बढ़िया तेरे चल गुपचुप खिलाने ले जा रहा हूँ, उधर पता चल रहा है उसका लड़का दूसरे आदमी गुपचुप खिला रहा है। अरे दादा रे, भारी तकलीफ है जीवन में। बाप सोच रहा है कि मैं किस आदमी केटीएम दे दिया हूँ, इसको भेजा हूँ बिलासपुर, इसको भेजा हूँ मैं रायपुर पढ़ने के लिए, कोचिंग करने, पीएससी निकालने के लिए, डीएसपी बनने, डिप्टी कलेक्टर बनने, ये आदमी गुपचुप खिला रहा है, ये भारी तकलीफ है जीवन में करके। तब क्या होता है, जब आदमी कर देता है अति, तब हो जाता है उसके साथ क्या, अक्ति। अब अक्ति मतलब समझना, जो दाई दादा लोग बच्चे क्या समझ रहे थे पुतरा, और जिस लड़की को समझ रहे थे क्या पुत्री, तो आपको याद रखना पुत्री पुत्रा इसी को बोलते हैं गुड्डा, इसी को बोल रहे थे क्या गुड्डी। अब ये जो गुड्डा है और ये जो गुड्डी है, ये अब गुड्डा और गुड्डी नहीं बची, इनका अब शादी का वक्त हो गया। तो जब कोई कर देता है अति, तब उसका करवा देते हैं अक्ति। तो आपको याद रखना अक्ति, अरे यार सुनो, ये अक्ति विवाह के लिए पूरे वर्ष में सर्वश्रेष्ठ दिन रहता है। अरे यार सोना, 24 घंटा इसमें मुहूर्त रहता है। तो अगर कोई व्यवस्था बना के रख रहा है, सर मैं डिप्टी कलेक्टर बन जा रहा हूँ, चुपचाप जिस दिन पीडीएफ में नाम आ जाएगा, घर में जाना है भैया, ये ले मिठाई काट दिए, उसी के साथ शादी काट दे दी, आना है ठीक, नहीं आना है ठीक, हमको कोमल सर बता दिए थे अक्ति का दिन विवाह के लिए सर्वश्रेष्ठ दिन रहता है। पूरे वर्ष में चौबीस घंटा कभी भी शादी कर सकते हैं, मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है। आपको एक तिथि याद रखना अक्ति, इसी बोला जाता है अक्षय तृतीया। तो आपको याद रखना अक्षय तृतीया विवाह के दृष्टिकोण से सर्वश्रेष्ठ और मंगलकारी तिथि। अरे या सुनो, अब मान लो आप शादी किए अपने घर वाले के परमिशन के बगैर, कोई ना कोई, जैसे हर बाप का एक बाप होता है जिसे हम दादाजी बोलते हैं, वो दादाजी उठ के आए गए, ये टूरी है, ये टूरा है, मोर घर के नाक लगा, मोर नाक ला कटवा दीज करके, होता है कि नहीं होता है जी। अब वही आदमी फरसा धर के आएगा, आपको काट देगा करके, तो आपको याद रखना है क्या, परशुराम जयंती होता है। अरे या सुनो, आपको याद रखना है परशुराम जयंती। अरे या सुनो, तो परशुराम जयंती कब होता है आपके लिए, अक्षय तृतीया की तिथि में। तो आपको याद रखना है क्या, अक्षय तृतीया, आपको याद रखना है परशुराम जयंती। अरे या सुनो, <clears throat> आपको पूछा जाता है ये जो पुत्रा और पुत्री विवाह होता है वो कौन करते हैं करके। अरे या सुनो, तो जितनी निब्बियां रहती है, बढ़िया अपने स्नैपचैट को खोलेंगे, अपने इंस्टाग्राम को खोलेंगे, अपने व्हाट्सएप को खोलेंगी और बोलेंगी मैं तोर बर रखा था का अक्ति। तो जितने लड़की लोग को रहता है कि हमारे शादी में कोई विघ्न आ रहा है, हमको अगर अच्छे वर की प्राप्ति करना है, तो सोचो लड़के और लड़कियों के साथ भारी तकलीफ है। अगर लड़की को क्या करना है, एक अच्छे वर की प्राप्ति करना है, तब वो क्या रह लेती है, अक्ति। ये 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 आप दिख रहे हो ना, अगर एक लड़की को अच्छा वर चाहिए तब वो क्या रहेगी, आपके लिए अक्षय तृतीया अक्ति का एक व्रत रख लेगी, गुड्डा गुड़ियों का विवाह कर देगी और उसको मिल जाएगा एक अच्छा वर। अगर एक अच्छे वर को एक अच्छे कन्या की तलाश है तब भारी दिक्कत, उसको निकालना है पीएससी, उसको निकालना है यूपीएससी, उसको निकालना है एसएससी सीजीएल, अरे या सुनो, उसको निकालना है टेट, उसको निकालना है गेट, उसको निकालना है कैट, दुनिया भर का तकलीफ होता है लड़कों के साथ। तो लड़के लोग को पढ़ना पड़ेगा और लड़की लोग को यहाँ पे गुड्डा गुड्डा पुतरा और पुत्री का विवाह कराना पड़ेगा। किसके लिए, एक अच्छे वर की प्राप्ति के लिए। कोमल सर बता दिए, ठीक। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना है, तो आपको याद रखना है पुतरा पुत्री विवाह कब किया जाता है, ये पूछा जाता है आपके लिए, पूछा जाता है परशुराम जयंती कब होता है, और ये पूछा जाता है विवाह के लिए सर्वश्रेष्ठ तिथि कौन सा होता है, आपको याद रखना है कौन सा ये, ठीक है जी। अब ये इसका कोई ना कोई क्या होगा, पौराणिक इतिहास होगा कि सर अगर कोई ना कोई चीज होता है पहली बार किसी का होगा। अरे यार सुनो, एक धन गंधार नरेश थी, नाम था उसका गंधारी। वो गंधारी पहली बार क्या करी, उसको भारी शादी करने का बहुत मन था किसको, गंधारी का। गंधारी का विवाह नहीं हो रहा है। ऐसे कई जन लड़कियां होंगी जिनको शादी करने का भारी मन है, पढ़ाई लिखाई मन नहीं होता, सर पीएससी और syllabus आप बाप बड़ा कर दी हो, मेरे को पढ़ाई लिखाई होने का मन नहीं करता, मेरे को शादी करना है, कोई ना कोई, मैं भारी खूबसूरत हूँ, कोई ना कोई एक गधा मेरे लिए तैयारी कर रहा होगा, मेरे लिए जल्दी शादी करवा दो। अरे यार सुनो, ये गंधारी भी सोचती थी <clears throat> कि मेरा जल्दी से बियाह करा दो करके, लेकिन बियाह हो ही नहीं रहा। तब क्या करते हो, ऋषि मुनि लोग को खाना खिलाती है और ऋषि मुनि लोग इसको एडवाइस करते हैं, अगर कोई अक्ति करे और पुतरा पुत्री या गुड्डा गुड्डी का विवाह कराए तो उसका विवाह क्या होता है, निर्विघ्न होता है करके। तो आपको याद रखना, अविवाहित कन्याएं अगर अच्छे वर की प्राप्ति के लिए अगर कोई व्रत रखती है तो उसी व्रत को बोला जाता है आपके लिए अक्ति का व्रत, उसी को बोला जाता है अक्षय तृतीया का व्रत, उसी को बोला जाता है गुड्डी गुड्डा विवाह, उसी को बोला जाता है पुतरा पुत्री विवाह। समझ आया होशियार लोग? आपको पीएससी निकालना पड़ेगा, आपके लिए अक्ति नहीं, आपके जीवन में अति हो रहा है। अरे यार सुनो, आगे चले क्या, आपको याद रखना है, ठीक। अक्ति खत्म। तो देखिए भाई, आपको इसमें होता क्या क्या चीज है, आप देख रहे हो। हम लोग क्या करते हैं, बढ़िया तिल माटी चून माटी मायन वायन बारात उरात सब होता है, परघौनी होता है, बढ़िया एक दूसरे के साथ बैंड बाजा होगा, भंवर फंवर सरी करम होता है। आपको याद रखना एक पर्व जिसे हम क्या बोल रहे हैं, लगती, ठीक। आगे चले, नहीं भाई, मैं भी पीड़ित हूँ, मैं भी बता रहा हूँ जीवन में ऐसी सच्चाई है करके। अगर हम किसी को पसंद कर ले तो थोड़ा ना हमको पसंद कर ले, हमको डिप्टी कलेक्टर बनना पड़ेगा, हमको डीएसपी बनना पड़े। लड़की केस में ऐसा नहीं है, वो लोग अगर पसंद कर लिए, घर वाले ठीक लग रहा है भैया आ जाओ बंधा जाओ, हमारे साथ ऐसे थोड़ा ना होता है। ठीक, आगे बढ़े क्या? <coughs> ठीक, आगे याद रखना, आगे याद रखना हरेली। लेकिन हरेली से पहले थोड़ा हम लोग चर्चा कर लेते हैं किसके लिए, रजूतिया पढ़े थे क्या रजूतिया? अब देखिए भाई, ये रजूतिया क्या चीज़ होता है समझिए। आपको मेरा आप, आप लोग का सबका साथ चाहिए भाई, ठीक है। जितने लोग को अभी चीज़ें अच्छी लग रही है, मैं आपको प्री के हिसाब से भी पढ़ा रहा हूँ, मेंस के हिसाब से भी पढ़ा रहा हूँ, जो प्री और प्लस मेंस का तैयारी कर रहा है उसके लिए भी पढ़ा रहा हूँ। तो अगर आपको ईमानदारी से चीज़ें अच्छी लग रही तो अब आप सबसे बोलूँगा कि एक बार COCO की टीम के लिए जो आपके लिए इतना अच्छा प्रोग्राम चला रहा है, और मैं आपको छत्तीसगढ़ के किसके संस्कृति से रूबरू कराने में एक सफलता अपने लिए अर्जित कर रहा हूं, तो आप मेरे लिए एक लाइक करें, आप मेरे पूरे टीम के लिए एक लाइक करें जो सुबह से आपके लिए आता है और हम इतना अच्छा कंटेंट लेके आते हैं। आप इधर स्लाइड देख रहे होगे, मैं साठ पैंसठ स्लाइड लेके आया हूँ आपके लिए। आने वाले टाइम में ज़बरदस्त ज़बरदस्त चीज़ दिखाऊंगा जो आप कभी नहीं देखे होगे, तो आप उसके लिए थोड़ा वेट करें, आपके वीडियो में सब चीज़ मिलेगा। और आपको एक चीज़ की गारंटी, आप जाएंगे किसी भी पब्लिकेशन का कोई भी आप क्या लगाएंगे, क्वेश्चन आंसर लगाएंगे, आपसे क्वेश्चन नहीं छूटेगा। कोमल सर का वादा है आप सबको, पहली बार मैं बोलते रहो। क्लियर आपको? आगे चले क्या? देखिए आपको याद रखना है क्या, <clears throat> अक्ति। अब अक्ति के बाद आपको याद रखना है क्या, यहीं पे हम लोग पढ़ रहे थे क्या, रजूतिया पढ़े थे क्या जी? आपको याद रखना है रजूतिया। अरे यार सुनो, अब ये बोलोगे सर ये जो रथ यात्रा है, ये जो रजूतिया है, इसका छत्तीसगढ़ से क्या संबंध है? अरे यार सुनो, ये जो रजूतिया होता है, जो रथ यात्रा होता है, बेसिकली कहाँ का है? ये तो उड़ीसा का पर्व है सर। तो हमारे लिए क्या? तो भैया आपकी निब्बी बोली थी ना आपको, आप केटीएम में घुमाओ, आप केटीएम में मत घुमाओ, आप चलो सीधा जगन्नाथपुरी जाते हैं, एक बार भगवान से मिल के आते हैं, तोरा मोर रिश्ता उस तिल फिक्ता करवा के आ जाते हैं। अरे यार सुनो, आपको याद रखना, हमारे पास एक जगह पड़ता है देवभोग। ये देवभोग में क्या होता है, आपके पास अनाज का उत्पादन होता है, जो भगवान जगन्नाथपुरी जी को भोग लगता है, वो भोग आपको याद रखना। ये भोग का जो उत्पादन होता है, जो अनाज का उत्पादन होता है, वो होता है देवभोग। नाम ही पड़ा है, देव को भोग करवा रहे हैं, तो ऐसा आपके लिए। तो यहाँ से जो चावल जाता है उसी से क्या होता है, जो खीर बनता है, जो अन्न का क्या करते हैं, भगवान को खिलाते हैं। आपको याद रखना देवभोग, जब उतने बड़े भगवान का हमारे यहाँ से भोग जा रहे हैं, तो क्या हम उनके लिए प्रतीकात्मक रूप से एक रथ यात्रा नहीं निकाल सकते? तो इसी की याद रखना, हम लोग क्या निकालते हैं, रथ यात्रा निकालते हैं। कब निकालते हैं? रजुतिया। अरे यार सुनो, हम लोग कब निकाल रहे हैं इसको? आषाढ़ शुक्ल पक्ष द्वितीया। तो आपको याद रखना है क्या, आषाढ़ शुक्ल पक्ष द्वितीया, आपको याद रखना है क्या, रजुतिया। अरे यार सुनो, आगे चले। अब देखिए भाई, यहाँ से आपको पूरा तैयार रहना, हरेली से कम से कम आपको दस प्रश्न बनेगा, तो बहुत दिल थाम के बैठना और बहुत धीरे से आराम से पढ़ना है। क्लियर?
<clears throat> ठीक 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 है, आगे चले फिर, मजा आ रहा है आपको, इसे मैं उम्मीद करके चलता हूँ, ठीक है। हाँ हाँ राजेश साहू जी आप एकदम सही बोल रहे हो, इतना आप उनको मांगता है करके, ठीक है। आगे चले क्या, देखिए याद रखने हरेली। अब यहाँ से नोट्स एकदम प्रॉपर तरीके से बनाना है, जैसे आपको नोट्स बनते हैं, आप चाहे प्रीलिम्स के लिए पढ़ो चाहे मेंस के लिए पढ़ो। देखिए भाई हरेली, हरेली जो है आपके लिए एक वर्ड है, कौन सा? हरियाली। ये हरियाली का अपभ्रंश है, ये ऐसे कन्वर्ट हो गए। जैसे हम लोग क्या बोलते हैं दुर्ग, हम लोग दुर्ग नहीं बोलते, हम लोग बोलते हैं दुर्ग। हम लोग पढ़े थे लाक्षागृह, हम लोग नहीं बोलते लाक्षागृह, बोल ही नहीं सकते छत्तीसगढ़ी आदमी, एस एन टी वैसे नहीं निकल, लाक्षागिरी बोल दिए, ये समझ रहे हो ऐसे। लाक्षागृह वो पर्वत का नाम था, अब ये पर्वत का नाम छत्तीसगढ़ में बदल गया, इसको बोलते हैं लाक्षागिरी। हम लोग छत्तीसगढ़िया हैं, हमारा पूरा जीवन ही अलग रहता है। आपको याद रखना है हरियाली, हरियाली को बोल रहे हैं क्या? हरेली। अरे यह सुनो, बहुत ध्यान से चीजों को पकड़ते चलना। अब हरेली होगा कब? जब आए बाएं पानी गिरेगा तब तो सबसे ज्यादा हरियाली होता है क्या? तो आपको याद रखना आए बाएं पानी कब गिरता है? सावन में। अरे यह सुनो, हरेली आप हर के कैसे ले जाओगे जब आपको कोई देखेगा नहीं? तो कोई देखेगा कब नहीं? जब एकदम मनमाड़े अंधियार रहेगा, अंधेरा रहेगा, मतलब आपको याद रखना सावन अमावस्या, समझे जी। तो आपको याद रखना आए बाएं बारिश होते रहेगा, आपको याद रखना सावन अमावस्या, सावन अमावस्या में होता है आपके लिए क्या? हरेली। अरे यार सुनो, अब बात हो रही है हरियाली का, तो सबसे पहले याद रखना ये किसानों का पर्व है, किसानों का पर्व। प्रश्न ये भी पूछा है कब मनाया जाता है? सावन अमावस्या में। किसका पर्व है? किसानों का पर्व है। अरे यार सुनो, आपको याद रखना इसको बोला जाता है छत्तीसगढ़ में प्रथम पर्व। आपको ये प्रश्न पूछा जाता है छत्तीसगढ़ के प्रथम पर्व का दर्जा किस आपके लिए पर्व को प्राप्त है? आपको याद रखना हरेली। आपको पूछा जाता है छत्तीसगढ़ का सबसे प्रमुख पर्व कौन सा है, तो आपको याद रखना छत्तीसगढ़ का सबसे प्रमुख पर्व आपके लिए कौन सा है? हरेली। चारों चारों प्रश्न पूछा हुआ है। अरे यार सुनो, अगर ये हरेली है तो इसमें पूजा होता होगा, किसी न किसी चीज का पूजा होता होगा, तो आपको याद रखना इसमें पूजा किसका होता है। अरे यार सुनो, आप समझो हरेली है, ये आपके लिए पहला वर्ड लेना है, ये आपके लिए दूसरा, तो हरेली का ह ले लेना और ला का ल ले लेना, ये क्या लिखा गया? हल। तो आपको याद रखना ये हल का पूजा होता है, और हल आपके लिए क्या होता है? कृषि उपकरण। तो आपको याद रखना इसमें पूजा किसका होगा? कृषि उपकरण। अरे यार सुनो, <clears throat> आप समझो क्रोनोलॉजी पूरा। अगर आपको पूछे <clears throat> ये आपके लिए दिख रहा है हमारे काका, ये दिख रहा है आपको ऐसे। हरेली, हरेली के दिन में लड़के लोग कभी उठते नहीं हैं। बाप दादा लोग आते हैं इधर, हर बाप का एक बाप होता है जिसे हम दादाजी बोल रहे हैं। बाप आ रहे, दो चार रहे, सीधा उठ रहे उठ रहे, उठेगा कि नहीं उठेगा, पीएससी निकालेगा कि नहीं निकालेगा, डिप्टी कलेक्टर बनेगा कि नहीं बनेगा, कोमल सर आ गए तू पढ़ नहीं रहा है करके लात मार रहे हैं, तब लड़का उठ रहा है। काहे के लिए मुर्मी, अब ये दूसरे दुआरी मुर्मी कुड़वाए, आदमी रातों रात जाता है चुरा के ले आता है। ऐसा हमारे लिए पर्व होता है कौन सा? हरेली। तो आपको याद रखना हरेली, हरेली में कृषि उपकरण की पूजा की जाती है और इसी कृषि उपकरण को किस में रखा जाता है? मुरुम में, मुर्मी में या भांठा में रखा जाता है। तो आपको याद रखना मुरुम, मुर्मी या भांठा, पूजा किसका किया जाता है? कृषि उपकरण। और ये कृषि उपकरण कुछ भी हो सकता है, तो आपको याद रखना। देखिए सबसे पहले तो आपके लिए हल हो सकता है और इसी हल को हम लोग छत्तीसगढ़िया लोग क्या बोलते हैं? नांगर। तो आपको याद रखना क्या बोलते हैं? नांगर। आपके लिए होता है क्या? कुल्हाड़ी। और इसी कुल्हाड़ी को हम लोग छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं? टंगिया। अरे यार सुनो, इसी का एक और वर्जन होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? बौसला। अरे यार सुनो, और कभी कभी आपकी जो धर्म पत्नी होती है वो बन जाती है शिवगामी देवी, आपको धर के काट देगी करके, तो वो काटती सब्जी किससे? हंसिया। अरे यार सुनो, <coughs> तो जितना भी चीज आपके लिए कृषि उपकरण के रूप में प्रयोग करते हो सबकी पूजा की जाती है किसमें? हरेली। अरे यार सुनो, अब मान लो ऑप्शन में ये वाला ऑप्शन नहीं आया। अरे यार सुनो, अगर कोई पर्व है तो कोई देवी होता है या कोई देवता होता है। अरे यार सुनो, तो अगर हल चला के पहली खेती किसका करते थे? कोदो का। और किसका करते थे? कुटकी का। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना कोदो और कुटकी। अरे यार सुनो, ये कुटकी पकड़ लेना और इसको ले आना आगे, तो इसमें करते हैं कुटकी दाई की पूजा। तो आपको याद रखना किसकी पूजा की जाती है? तो कुटकी दाई की पूजा की जाती है। तो आपको याद रखना कुटकी दाई की प्रश्न में आंसर ये भी लिया है, प्रश्न में आंसर ये भी लिया है, लेकिन दोनों चीज एक साथ ऑप्शन में नहीं रहेगा, गारंटी आपको क्लियर। ठीक है, ठीक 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 ठीक। आगे चले क्या? अब आपको याद रखना आगे, ये तो हो गया। आप कोई भी पर्व मनाओगे, आप इतना पढ़ाई क्यों कर रहे हो सर? पीएससी निकालने, पीएससी का सर जब नौकरी होगी तब कोई छोकरी होगी, ऐसे बोला जाता है ना। तो इतना बड़ा पर्व मना रहे हैं तो पर्व में कुछ ना कुछ तो खाएंगे पिएंगे, तो आपको याद रखना खाएंगे क्या। अब जब पूजा होती है कृषि उपकरण का तो इसी में हम लोग चढ़ाते हैं चीला। अरे यार सुनो, अब जैसे आ गया चीला और ये दिख रहा है कौन सा कलर का? पीला। तो आपको याद रखना चीला, आपको याद रखना पीला। एक चीला रखेंगे वो आपके लिए व्हाइट कलर का नहीं होगा। बेसिकली जो चीला बनता है किससे बनता है? चावल आटा। नहीं, अभी हम लोग यहाँ भी जो आटा है ना उसको चेंज कर देंगे, ये हो जाएगा आपके लिए कौन सा? गेहूं आटा।
अरे यार सुनो, और इसी में रहेगा कौन सा गुड़, मतलब जो आ, आपके लिए चीला क्या होता है आपके लिए खारा रहता ना, ये चीला अब आपके लिए बदल गया, अब यही चीला आपके लिए बन गया कौन सा मीठा प्रकृति का। तो इसी को बोला जाता है चीला को कौन सा गुरहा चीला। तो आपको याद रखना क्या बोलते हैं, गुरहा चीला। अब देखिए चीज़ों को मैं आपको दिखाऊंगा, पहले मन में एक कहानी बननी चाहिए कि सर हमको चीज़ें समझ आ रही है। आपको जब चीज़ों को देखोगे तो आपको फट से पकड़ना है, सर ऐसे ऐसे हो रहा है हमारे साथ करके। अरे यार सुनो, हरेली मैं कब बोला सावन, अब ये सावन जो है इसमें मनमाड़े बारिश हो रहा है। अरे यार सुनो, सर्वाधिक वर्षा होता है। अब जब सर्वाधिक वर्षा होगा तो इसी में आता है स्लज, कीचड़। हाँ भैया, आंग्ल भारतीय लोग होंगे तो उनको बता रहा हूँ, स्लज, स्लज मतलब कीचड़ होता है। अरे यार सुनो, इसी स्लज या कीचड़ को हम लोग बोलते हैं छत्तीसगढ़ी में चिखला। ये चीखला होता है हमारे गोड़ में चीखला हो जाएगा, तो इसी गोड़ से चीखला के बचाने के लिए हम लोग क्या चलते हैं, गेड़ी चलाते हैं। तो आपको याद रखना इसी बोला जाता है आपके लिए कौन सा तिहार, गेड़ी तिहार। तो आपको याद रखना कौन सा गेड़ी तिहार किसको बोलते हैं। अरे यार सुनो, अब देखो चीजों को। <clears throat> अब देखिए ये है हमारे काका। तो सबसे पहले याद रखना पूजा किसका होगा, ये है आपके लिए कृषि उपकरण। नीचे में है आपके लिए कौन सा मुरुम या मुर्मी या उसी को बोलते हैं भांठा। कई लोग जानते हैं कि भांठा क्या चीज होता है, वो भी स्माइल कर रहे होंगे। अपने दाई को अपने दादा को दिखाना, अपनी डोकरी दाई अपने डोकरे दादा, अपने नानी अपने नाना, वो जान जाएंगे भांठा क्या चीज होता है करके। तो वही भांठा से जाते हैं मुरुम कोड़ के लाते हैं और इसी में आपके लिए क्या होता है, कृषि उपकरण की पूजा होती है। अरे या तो नो, ये हमारे काका देख रहे हो, ये काका आपके लिए क्या है, कोई भी जो कमचिल होता है, जो रस्सी होता है, इसी में क्या करेंगे आपके लिए एक यंत्र बनाया जाता है हमारे लिए मनोरंजन का, उसी को बोला जाता है गेड़ी। तो ये आप देख रहे हो, इसी को बोलते हैं गेड़ी। ये गेड़ी सावन, सावन में मनमाड़े बारिश हो रहा है, तो मनमाड़े बारिश में क्या होता है, कीचड़ होता है, स्लज होता है, चीखला होता है। इसी चीखला के ऊपर में चलने के लिए आपके गेड़ी का निर्माण किया जाता है। इसीलिए हरेली पर्व को क्या बोला जाता है, गेड़ी पर्व। तो आपको याद रखना हरेली पर्व, आपको याद रखना गेड़ी पर्व। अरे यार सुनो, आगे चले क्या, आपको याद रखना। अब इतना खाली हो तो मुंह में क्या आ रहा होगा, पानी। अरे दासड़ा रे सर, ये तो मेरे को भारी लग रहा है करके। ये है आपके लिए गुलगुला भजिया। अरे यार सुनो, और ये है आपके लिए कौन सा गुरहा चीला। तो मैं क्या बोला था, आपके लिए चीला भी एकदम टेस्टी रहेगा। मन में कितना भी लगे सर, एकदम सुबह सुबह क्लास लगा देता है, मनमाड़े भूख लग रहा है। आप तो उधर बैठ के बोझ रहे होगे, कोमल सर क्या बोझेंगे। आपको याद रखना गुरहा चीला, गुरहा चीला कब बनाया जाता है आपके लिए, हरेली पर्व में। अरे यार सुनो, ये गुलगुला, गुलगुला श्रद्धा भक्ति पार्ट है भैया, इसको बनाया नहीं जाता। मुख्य रूप से व्यंजन देखोगे गुरहा चीला रहेगा। और इधर आप देख रहे हो एक जन माता राम को, ये माता राम आपको दिख रही है गोबर से कुछ बना रही है, तो कुछ लोग गोबर खाएंगे, ऐसा नहीं है। इसको बोला जाता है गोबर चित्रकारी, इसी को बोला जाता है सवनाही चित्रकारी। अरे यस सुनो, तो आपको याद रखना है क्या, सवनाही चित्रकारी। ये सवनाही चित्रकारी क्या चीज होता है आपको समझना है। सावन में ही उसी को बोला जाता है सवनाही, सावन में ही। तो आपको याद रखना है क्या, सावन में ही। तो सावन में ही कौन सा चित्रकारी कर रहे हैं, तो इसी को बोलते हैं सवनाही चित्रकारी। ये जो माताएं होती है घर के बाहर में किससे बनाती है, तो आपको याद रखना है गोबर से। अरे यार सुनो, ये जो गोबर होता है माता लक्ष्मी का, <clears throat> माता <clears throat> Lakshmi की प्रतीक माने जाती है और इस गोबर को घर के बाहर में लगाया जाता है। बोलते हैं ना बुरी नजर वाले तेरा मुंह काला, तो वही मुंह काला मत हो करके आपके घर में कुछ मत हो करके गोबर से करिया, गो, अब गो, गोबर गोरिया रंग का नहीं होता ना, पिंक कलर का नहीं होता, आपको पहले बता रहे हो गोबर करिया टाइप का रहता है। इसी गोबर को घर के बाहर में मुख्य द्वार के पास एक चित्रकारी की जाती है सावन में ही, इसीलिए इसको बोलते हैं सवनाही। और सवनाही कब होता है, हरेली में। तो आपको याद रखना सवनाही चित्रकारी। क्लियर जी, आपको याद रखना है, ठीक। तो आपको याद रखना है माता को, आपको याद रखना है गोबर चित्रकारी को, आपको याद रखना है सवनाही चित्रकारी को। अरे यार सुनो, अब इसको काहे किया जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है <clears throat> सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है कि सवनाही चित्रकारी किया क्यों जाता है। सबको जान रहे हैं, सबके एक लड़का लोग ऐसे रात को क्या कर रहे हैं, मोबाइल को कोचक रहे हैं, दाई दादा को पता चल जाता है। अगर लड़का है तो इसके अंदर किसी चुड़ैल का क्या है वास है, और अगर कोई लड़की है तो वो जान जाता है कोई ना कोई एक झ राक्षस है जिससे गोठियारी होगी। तो आप, आप उसके घर में जाते हो तो उसके घर में सुरक्षा, अनिष्टकारी शक्तियों से या नकारात्मक शक्तियों से बचने के लिए, चुड़ैल से, परेतिन से, टोनही से बचने के लिए आपको क्या किया जाता है, गोबर चित्रकारी किया जाता है। इसी को बोला जाता है सवनाही चित्रकारी। अरे यार सुनो, आपको याद रखना ही है, ठीक है। आगे चले क्या, शेर का चित्र रहता है, बघवा का चित्र रहता है, कुछ कुछ बेंद्रा का चित्र रहेगा, आपको याद रखना है। इसी को बोलते हैं क्या, सवनाही चित्रकारी। क्लियर, आगे बढ़े क्या, तो ये था भैया आपके लिए एक पर्व जिसे हम क्या बोल रहे हैं, हरेली। एक बार फिर से रिवीजन करना है। सबसे पहले याद रखना हरेली, यहाँ से प्रश्न आएगा ही ना, तो आप एकदम रहें। तो आपको याद रखना हरेली, हरेली जो है हरियाली का हिंदी क्या है, छत्तीसगढ़ी अपभ्रंश है, सावन अमावस्या में किया जाता है। आपको याद रखना किसानों का पर्व है, छत्तीसगढ़ का प्रथम पर्व है, छत्तीसगढ़ का सबसे प्रमुख पर्व है। पूजा, इसमें कृषि उपकरण की पूजा की जाती है। वो कोई भी चीज जो आपको कृषि में हेल्प करता है उसको कृषि उपकरण किया जाता है। मान लो कृषि उपकरण आपके लिए किसमें ऑप्शन में नहीं रहेगा, इसमें याद रखना कुटकी दाव की पूजा की जाती है, हा हा ला, तो अल्लाह से याद रखना है क्या हो जाएगा आपके लिए, कृषि उपकरण हो जाएगा। इसमें याद रखना चीला खाएंगे, उसी चीला क्या बोलते हैं, गुरहा चीला। और इसमें जो क्या होता है, एक बांस का खपच्ची होता है, उसी को अपन क्या करते हैं, गेड़ी चलाते हैं, याद रखना, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, गेड़ी पर्व। क्लियर जी, इतना था आपके लिए एक हरेली। अब देखिए इसी में एक चीज छोड़ दिया हूं, अगर थोड़ा और अपन क्या जाते हैं इसी में वो चले जाते हैं डीपर, <clears throat> तो आप देखना आपके घर में ना नीम के पत्ते लगाने आएंगे।
नीम के पत्ते लगाने आते हैं कौन लोग? राउत लोग। और किसी किसी गांव में अगर राउत की कमी हो जाती है तब आ जाते हैं कौन लोग? निषाद लोग। अरे यार सुनो, आपके यहाँ कौन रहते हैं? विश्वकर्मा लोग होते हैं। अरे यार सुनो, इन लोग आपके घर में आते हैं और लोहा की पार्टी लगा के चले जाते हैं। अरे यार सुनो, लोहा की पार्टी या इसी बोलते हैं क्या, घोड़ा नाल टाइप का। तो ये क्या करता है, आपके घर में जितने अनिष्टकारी, सावन में देखना मम्मी लोग घर से निकलने नहीं देते, कहीं नहीं निकलने देते। अगर आप ग्रामीण अंचल के हो गए तो ये माना जाता है भारी आपके लिए जादू टोना होता है करके, इसीलिए घर के सामने नींबू फिम्बू फेंकाया पड़ा मिलेगा तो आपके लिए लोहा की पार्टी लगाते हैं। नहीं अगर कोई आदमी आए तो सबसे दिखे और नज़र से अपन बच सके करके। अरे यह सुनो, और राउत या निषाद लोग क्या करते हैं, नीम की पत्ती लगाते हैं। नीम की पत्ती आपके लिए क्या होता है, एंटीबायोटिक होता है ना। आपके घर में जैसे पहले क्या होता था, मेडिकल बहुत ज़्यादा सुविधाएं नहीं होती थी, तो ये जो नीम के पूरे पत्तों किया जाता है। और सबसे ज़्यादा बारिश कब होता है आपके लिए? सावन में। तो सावन में जितने कीड़ा मकोड़ा लोग रहते हैं इसी में आके चिटक जाते थे, और ये क्या करता है आपके लिए एक एंटी एंटीबैक्टीरियल जो आपके लिए इन्वायरमेंट होता है उसका निर्माण करता है। आपको याद रखना है कौन सा, नीम का पत्ता। आपको याद रखना है क्या, लोहे की पार्टी। क्लियर? आगे चले क्या <clears throat> सर, टोनी उतर जाते, जाना था जाना था। आगे चले, अब आगे चलते <clears throat> आपको याद रखना है फिर भोजली, भोजली से भी आपके लिए प्रश्न आता है तो आपको याद रखना है भोजली। ये भोजली क्या चीज होता है समझिए। <clears throat> भोजली क्या चीज होता है ये आप अगर देखोगे Bhojali, Bhojali is a pre determination of course of action of crops as well as the climate in current year. अरे यार सुनो, everyone who have they are done from their bachelor of engineering, bachelor of arts, bachelor of कुछ भी चीज from Cambridge, Australia, England, Britain, कहीं से भी, सबको बता दे रहा हूँ आपके लिए भोजली क्या होता है। It is the pre determination of course of action of crops as well as the climate in current year as well as in next year. क्या चीज होता है भोजली, समझिए। अरे यस नो, देखिए समझ आया। कभी कभी मैं भी अंग्रेजी दे देता हूँ, ऐसे नहीं है कि कोमल सर को अंग्रेजी नहीं आता, फ्लुएंटली इंग्लिश बोलता हूँ, लेकिन मैं बोलना ही नहीं चाहता। काहे करोगे जी, बोल के क्या मिलेगा आपको। ठीक है, आगे चले ना, मैं नहीं बोलना चाहता, मेरे छत्तीसगढ़ी ही सही लगता है। ठीक, अरे बाप रे, ठीक आगे चले क्या, ठीक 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 ठीक, आगे चलते हैं। देखिए आपको याद रखना भूजल, ये लिखा है भूजल। अरे यार सुनो, हम इसको कब मना रहे हैं, मैं क्या बोल रहा हूँ, सावन में, सावन सावन सावन। तो अभी हरेली मनाए थे क्या, अब याद रखना है कितना, नौवें दिन।
अब नवमी कब है आपके लिए? शुक्ल पक्ष का, शुक्ल पक्ष के नवमी के तिथि में आपके लिए क्या मना रहे हैं? भोजली। तो आपको याद रखना है भू और जल। तो भूमि के जल को, अरे यार सुनो, भूमि के जल को हम लोग चेक करेंगे। अगर पहली घर में बोया जाता था भोजली, और भोजली बोने का मतलब समझना, आपके घर आपकी माता होगी, आपके पिताजी अभी अगर बैठे होंगे इस वीडियो को देख रहे होंगे, उनसे पूछना भोजली क्यों बोया जाता था। भोजली बोते थे, मान लो आप भोजली बो रहे हो लगभग दस के घर में, और दस के घर में अपन क्या कर रहे हैं सर, ठीक है, डोंट हाँ don't don't underestimate the power of a common man, ठीक है, मैं कॉमन ही मैन हूँ, ठीक। आगे चले क्या, आपको याद रखना, अगर दस घर में क्या बो रहे हैं, भोजली बो रहे हैं, तो अगर ये भोजली बो रहे हैं, हम लोग एवरेज निकालते थे, कम से कम सात घर का देखते थे, सुपरविजन करते थे कि हमारे पास सुपरविजन क्या होता है, अगर सात घर में क्या हुआ, अच्छा हुआ। अभी भोजली क्या चीज होता है, जैसा आपके लिए नवरात्रि था, एकदम सेम टू सेम। नवरात्रि में क्या करते थे हम लोग, इसी में स्थानीय, अरे यार सुनो, <coughs> ये स्थानीय क्या करते थे आपके बिजहा, या इसी को हम लोग क्या बोलते थे, स्थानीय अनाज। स्थानीय अनाज को क्या बोलते हैं, बिजहा, इसी का रोपण करते थे। अब देखिए इसका रोपण किए, अब इसमें चेक कर रहे हैं, ये आपके लिए बहुत होता था। क्या बोला मैं आपको लिए, pre determination, pre determination of action, pre determination of action मतलब ये क्या होता था आपके लिए, पूर्वानुमान होता था। और ये पूर्वानुमान किसका है आप समझो, बहुत ध्यान से समझो, बहुत ध्यान से। हम लोग हैं भैया ऋषि पुत्र, और अभी के लोग हैं क्या, सीसी पुत्र। ऋषि पुत्र थे हम लोग, अभी के लोग बन गए सीसी पुत्र। हम लोग ऋषि लोग थे, रिसर्च करके चीजों को बनाते थे। तो आपके लिए जो इंग्लिश में वर्ड बना है ना रिसर्च, हमारे हिंदी का एक वर्ड है ऋषि। ऋषि लोग यहाँ सब चीज रिसर्च करके बैठे रहते थे, और वही लोग क्या करते थे, एस्टिमेट लगाते थे कि अगर इस साल मैं भोजली बो रहा हूँ तो भोजली के बोने से कितना पानी सोख रहा है, तो जमीन का कितना पानी सोखता था उसको देखते थे। अगर दस घर बो रहे, दस घर में सात घर में अगर अच्छा पैदावार हो रहा है तो लोग अगले साल अधिया और रेघा अच्छे से लेते थे। मान लो क्या हो गया, सूखा पड़ गया, नहीं नहीं भैया इस बार अधिया लेना रेघा लेना आपके लिए घाटे का सौदा है, तो लोग कम क्या करते थे, खेती करते थे। तो आपको याद रखना भोजली, आपको याद रखना है भूजल, जमीन के पानी का पूर्वानुमान होता था। अगर मान लो क्या पड़ गया, पानी बोए हैं और इसमें पानी की कमी हो गई, सूखा पड़ रहा है, मतलब अगले साल अपन को क्या करना है, खेती को कम करना है। समझे आप लोग? इसी में देखते थे कि क्या पैदावार अच्छा हो रहा है। अगर ये घना होगा मतलब अगले साल अपन क्या करेंगे, अच्छे से रेघा लेंगे, अच्छे से आप लोग अधिया लेंगे। इसी को बोला जाता था आपके लिए भोजली। तो भोजली आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। भूजल, बात हो रही भूजल, तो भूजल मतलब क्या? जल से आपको याद रखना है, जल मतलब क्या है आपके लिए? गंगा मैया। तो आपको ये वर्ड बार बार पूछा जाता है गंगा मैया, तो आपको पूछते हैं कि गंगा मैया शब्द का उच्चारण बार बार कौन से आपके उसमें होता है पर्व में, तो आपको याद रखना गंगा मैया शब्द का उच्चारण बार बार और बार बार किस में होता है? भोजली के विसर्जन के समय। तो आपको याद रखना भोजली विसर्जन के समय गीत गाया जाता है, उसी में क्या आता है, बार बार गंगा मैया शब्द का उच्चारण होता है। ये पेपर में कई बार पूछा है आपको, तो आपको याद रखना है भोजली। अब ये जो भोजली और नवरात्रि में डिफरेंस क्या होता है, कोई मेरे को अगर बता दे तो आपको पूरा एक करोड़ रुपए के लिए आपका नाम भेज दूंगा मैं। बताइए what is the main difference between the Bhojali and Navratri, और दोनों में कंसेप्ट अलग क्यों है जब चीज़ें एक ही है? फिर वही सेम पूजा होता है, सेम माता पूजा होता है, लोग जाके गाना गाएंगे। अब यहाँ पे नवरात्रि गीत ना होके, जवारा गीत ना होके, उसी गीत को क्या बोलेंगे हम लोग? भोजली गीत, लेकिन पूजा वही होता है। याद रखना है भोजली। भोजली जब भी बोएंगे तो ये क्या होता है, भाई बहन के द्वारा किया जाता है। इसमें माताएं और पिता लोग नहीं रहते एक तो इसमें मैं बचपन में था वो होता है, आप ग्रंथ अकादमी का बुक भी पढ़ोगे तो उसमें यही लिखा है कि ये भाई बहनों का पर्व होता है, इस पर्व को बोला जाता है भोजली। और नवरात्रि सबका पर्व होता है, तो ये केवल भाई बहन मतलब शादीशुदा लोग का पर्व नहीं है भोजली, इसीलिए भोजली अलग। आप अगर मेंस में लिख रहे हो आपके पास कंटेंट ताबड़तोड़ होना चाहिए, ऐसा लिखो कि आदमी मजबूर हो जाए आपको नंबर देने में, समझे? आगे चले क्या, वो गाना गाया जाता है ना, ओ देवी गंगा लहर तुरंगा, वही गाना आप जाना भोजली गीत करके सर्च करना यूट्यूब शॉर्ट्स में आपको दिख जाएगा। तो आपको याद रखना कौन सा, ओ देवी गंगा लहर तुरंगा, आपको याद रखना है भोजली। क्लियर? आगे बढ़े क्या, ठीक <clears throat> आगे चलना है आपको याद रखना। अगला अगला हमारे लिए है कौन सा, कमरछठ। कमरछठ से भी आपके लिए प्रश्न बहुत सारे बनते हैं, तो आपको याद रखना है कौन सा, कमरछठ। अरे यस नो, अब देखिए कमरछठ, इससे पहले रक्षाबंधन पड़ता है भैया। रक्षाबंधन आपको कब पड़ता है मैं बता दिया हूँ आपके लिए, सावन शुक्ल पक्ष पूर्णिमा की तिथि में मनाया जाता है आपके लिए कौन सा रक्षाबंधन। अब रक्षाबंधन तो सब जानते हैं क्यों मनाया जाता है, कैसे, हमको याद रखना कमरछठ। कमरछठ कई लोग को नहीं पता कि कमरछठ कैसे मनाया जाता है। पहले आपके लिखा है छठ, अभी आप लोग कल परसों मनाए होंगे छठ, आपको याद रखना है छठ। तो सबसे पहले याद रखना छठ, छठ छठ से याद रखना छह प्रकार की भाजी खाते हैं। ये प्रश्न पहला प्रश्न आपको पूछा जाता है छत्तीसगढ़ का वह कौन सा लोक पर्व है जिसमें माताओं द्वारा छह प्रकार की भाजी का सेवन किया जाता है। आपको याद रखना है छह प्रकार की भाजी का सेवन किया जाता है, किनके द्वारा? माताओं के द्वारा, निब्बियों के द्वारा नहीं बात हो रही। तो आपको याद रखना माताओं के द्वारा छह प्रकार की भाजी खाई जाती है। अरे या सुनो, ठीक।
और जैसे अभी देखे हो ना, बाबू तू किसका बेटा है, तू तू मेरा बेटा है, इसने वाला बेटा नहीं चलेगा, इसमें ओरिजिनल बेटा चाहिए आपको। माताएं अपने ममतामयी, जो ममता मत, ममतामयी माताएं होते हैं अपने पुत्रों के लिए, अपने संतानों के लिए, अपनी पुत्री के जीवन की दीर्घायु जीवन की कामना करने के लिए, उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए एक व्रत रखते हैं। उसी व्रत को बोला जाता है आपके लिए कौन सा, कमरछठ व्रत। अरे यस सुनो, आगे चले क्या, ठीक आगे चले। <clears throat> सर क्लास फिक्स रहता है क्या, दस बजे ऑफिस रहता है, क्लास फिक्स हो गया आठ बजे चलेगा, समझे, ठीक आगे बढ़े। आपको याद रखना है अगला, अब देखिए भाई अगला अगला <clears throat> एकदम रेडी रहना है, ताबड़तोड़ पढ़ना है। आपको याद रखना है कमरछठ छह प्रकार की भाजी की खाई जाती है, क्यों मनाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्या होता है, माताएं अपने संतान के दीर्घायु जीवन, दीर्घायु जीवन तथा उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए। अरे यह सुनो, ये बोलते हैं दूसरा कौन मनाता है, तो कौन में याद रखना कौन मनाता है, माताएं। तो याद रखना आपको ममतामयी माताएं, तो माताएं तो ममतामयी होती है क्या, बाप नहीं होता ममतामयी। हाँ ठीक है, बाप आपको सोचता है कैसे रे पढ़त नहीं आज का, जिंदगी भर यही ला करना है का, मोरे असन मनबे का। पापा लोग का आपको लिए डायलॉग जो होता है ना वो बहुत खतरनाक रहता है, मोरे कस बन जाबे कहते हैं, कोढ़िया हो जाबे का। मम्मी लोग ऐसे रे उठ रे, कुछ करबे धन नहीं करबे, अपन बाप कस तो नहीं बन जाबे रे, तोर बाप देखा था मोला कैसे रखे, तहूँ अपन बहू ला इसने रखबे कर, दुनिया भर का जितना आदमी मोटिवेट होता है, उठना है उठना है उठना है, सुबह कोमल सर का क्लास पढ़ना है, मेरे को भी, भी ऐसी फोड़ना है करके। अरे यार सुनो, आपको याद रखना ममतामयी माताओं के द्वारा किया जाता है अपने, आ, बच्चों के दीर्घायु जीवन तथा उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए। पूजा किसका किया जाता है ये याद रखना। अरे यार सुनो, आपको बनना है शंकर भगवान, आपको बनना है क्या माता पार्वती, तो आपको याद रखना इसमें क्या होता है, शिव और गौरी, शिव और गौरी की पूजा की जाती है। अरे यार सुनो, अगर ये पूजा हो रहा है तो पूजा का प्रक्रिया देखते हैं, इसमें प्रक्रिया कैसे होता है करके। सबसे पहले क्या करते हैं, आदमी ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी, ऐसे सुने हो कि नहीं सुने हो? आप इधर मार रहे हो, तैयारी कर रहे हो, पता चला कोई और आ गया बाहर से शहर वाला आदमी, और आपके गांव में जो आप पहले देख के रखे हो मेरे को इसी शादी बनाना मांगता है, इधर सरकार एस आई पेपर नहीं ले रहा है, जय माता दी। आप इधर से सब इंस्पेक्टर बने नहीं, वो दूसरा एक जन पटवारी आपकी व्यवस्था लेके चले गई। भारी समस्या होता है जीवन में, तो आपको याद रखने पूजा प्रक्रिया क्या होता है, तब आप मानोगे नहीं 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 भगवान जल्दी जल्दी ऐसा एक पेपर हो जाए, ये पटवारी फटवारी मत देखा करके। तो शिव और गौरी की पूजा करते हैं तो क्या करते हैं, जमीन को कोड़ते हैं, जमीन को खोद कर क्या बनाया जाता है? कुंड बनाया जाता है, कुंड। अरे या सुनो, और यहीं पे कुंड बना के काशी को, और यहीं पे क्या करते हैं, फूल को, काशी को, फूल को इसी में लगाया जाता है और उसी में क्या करते हैं, शिव और गौरी को अंदर रखते हैं और इसी में जाके पूजा करते हैं, उसी क्या बोलते हैं, कमरछठ। अरे या सुनो, आप कोई ना कोई तो प्रसाद देते होंगे। अब मान लो, ये मान के चलो कि आपकी जो जो भी व्यवस्थाएं थी, पूर्व व्यवस्थाएं, भूतपूर्व व्यवस्थाएं, अब वो आपके वर्तमान में नहीं है। अब आप उसके लिए दुनिया भर का तैयारी कर रहे हो, अब तो नहीं हो पाया। आदमी अब खाएगा चखना, चखना में क्या क्या खाता है वो चीज़ याद रखना। मऊहा, मऊहा मार ले, आधा मारबे का बड़े, तो आपको याद रखना है मऊहा। अरे या सुनो, दूसरा याद रखना है चना। अरे या सुनो, इसी में आता है आपके लिए उड़द। अरे या सुनो, और हम लोग खाते हैं चना मुर्रा, तो चना मुर्रा का और एक वैरायटी होता है कौन सा, लाई। अरे या सुनो, तो अपने माताओं को पूछना, मेरे को मत पूछने बोलना भाई, मैं पहले से बता दे रहा हूँ, मैं जो चीज़ों को देखता हूँ रिलेट करके बताता हूँ, कभी बाप पुरखम भूलो मत करके। अरे या सुनो, आपको याद रखना है मऊहा, आपको याद रखना है चना, आपको याद रखना है उड़द, आपको याद रखना है लाई, ये सबको बांटा जाता है प्रसाद के स्वरूप। अरे या सुनो, और जो सबसे मेन काम है उसको तो आप भूल रहे हो भैया। अगर मान लो अगले दिन ज़्यादा चढ़ गया, भारी गर्मी, भारी गर्मी दिमाग में, ठंडा करने के लिए क्या यूज करते हो, दही या मही, तो आपको याद रखना है दही। तो दही का, मऊहा का, चना का, उड़द का, लाई, इसमें ये जो तीन चार चीज़ है ये मेन है इससे, ठीक है। तो आपको याद रखना है। और सबसे मेन होता है पसहर चावल, तो आपको याद रखना है क्या, पसहर चावल। अरे यार सुनो, ये पसहर चावल का केस भारी इंपॉर्टेंट है। ये पसहर चावल देखिए, जैसे मैं कपड़ा पहना हूँ कैसे लाल कलर टाइप का, वैसे रहता है आपके लिए पसहर चावल। जब माताएं क्या होती है उधर शिव और गौरी की पूजा करके आ रही है, घर में लोग एकदम तैयार हैं कि आज हमको मिलेगा पसहर चावल, पसहर चावल, पसहर चावल। और माताएं अपने घर के नहीं दिखा रही, बाहर में कुकुर बिलाई लोग को खिला रही है। अब आदमी की इधर पोटा और कांप रहा है कि अबक मिलेगा तबक मिलेगा, दिन भर से कुछ खाया नहीं। क्यों? पसहर चावल को साल भर में एक ही बार बनाया जाता है, कब? कमरछठ का होगा, और उसी टाइम आपके घर वाले नहीं दे रहे, समझ रहे? तब बाहर के कुकुर बिलाई दे रहे हैं, घर के आदमी तक को देख लो, कुकुर बिलाई नहीं हो आप लोग, ठीक है, आदमी हो, घर के लड़का नहीं देखे। तो भाई जिस लड़का के संतान के आपके किसके दीर्घायु जीवन के लिए, उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए रख रहे हैं, उस लड़का भी दे दो। ऐसा आपके लिए एक पर्व होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, कमर छठ, ठीक है। कमर आपका छूट जाएगा तब तक आपको नहीं देंगे करके। अरे यार सुनो, और इसी में क्या होता है, एक पोतनी लेकर आते हैं मम्मी लोग, अब ये कमर के ऊपर में, ये कमर देख रहे हो, कमर के ऊपर में आपको इधर देखोगे पीठ में ऐसे एक ठो फरिया धर के आएंगे, वो किसमें डूबा रहता है आपके लिए, ऑयल में और हल्दी में। उसी को उसके बाद पाँच छह बार मारेंगे ऐसे, और उतने टाइम सबकी मम्मी महेंद्र सिंह धोनी और नीरज चोपड़ा बन जाती। वो कपड़े क्या करेगी, ऐसे दूर से फेंकेगी। और घर में देखोगे अगर गांव वाँव होगा घर तो छानी वाला घर रहता है, मम्मी जब नीरज चोपड़ा टाइप का मारेगी इस पार से उस पार जाना चाहिए, अपने घर नहीं गिरता वो कपड़ा। आपको याद रखना है कौन सा, कमरछठ, समझे, आगे बढ़े, ठीक है। मुनगा भाजी भी होता है, होशियार छह प्रकार का भाजी खाना रहता है, कोई सा भी खा, भाजी खा सकते हैं, ठीक है। आपको याद रखना है कमरछठ। कमरछठ क्या चीज होता है, देखिए शिव और गौरी बोला हूं आपको, तो एक बार इसको दिखाई देता हूं कैसे होता है। क्या डाला था जी, कैसे नहीं दिख रहा है। <clears throat> ये देखिए, ये है आपके लिए शिवलिंग। ऐसे मिट्टी से शिवलिंग बनाएंगे, आपको क्या करेंगे, ऐसे जमीन को खोदेंगे और इसमें कुंड बनाते हैं। और ये कांसी, ये कांसी कांसी बीच बीच में खोचेंगे, यहीं जाकर पूजा किया जाता है शिव और गौरी का। तो आपको याद रखना शिव गौरी की पूजा होगा करके। अब देखिए ये आपके लिए कमरछठ, ये आपके लिए क्या रहेगा, बीच में शिवलिंग रहेगा, यहीं जाते हैं और इसी की पूजा करते हैं। जैसे आपके पुत्र कौन है, गणेश है, आपके पुत्र कौन है, कार्तिक है, और उनका पूरा दुनिया भर में नाम है, वो सबसे ज्यादा क्या है, स्वस्थ है, बढ़िया। गणेश भगवान को देख रहे हो दबा दबा खा रहे हैं, फिर भी शुगर नहीं हो रहा है। हमरो लड़का एकदम मन मारे खाए। आप घर में देख रहे हो, आप बाहर में रायपुर में रह रहे हो, बिलासपुर में रह रहे हो, दुर्ग में रह रहे हो, बाहर में रह रहे हो, घर में जब भी जाओगे ते हैं दुबरा गए रे, ते पहली बढ़िया रहे, बढ़िया मोटाई मोटाई का दिखा थे। यहाँ पीएससी की तैयारी कर रहे हैं आदमी, देख रहा हूँ आंखें अंदर चल दे रहा है, गाल जा रहा है, इधर बाल जा रहा है, सारी चीज होता है कि नहीं होता जीवन में। आपको याद रखना कौन सा कमरछठ। जैसे भगवान आपके लिए शंकर भगवान के बच्चे हैं, कौन आपके लिए गणेश भगवान, तो जब वो ऐसे हष्ट पुष्ट हैं तो माताएं ऐसे करती हैं हमारा लड़का खाए लेकिन उनको शुगर मत हो। आपको याद रखना है कमरछठ, ठीक है। आगे चले क्या, आपको याद रखना, देखिए इसमें क्या क्या चीज होता है। ये होता है आपके लिए पसहर चावल, इसी पसहर चावल को खाया जाता है आपके लिए। ये आपके लिए दही, ये आपके लिए क्या है, लाई है, और ये बाहर के कुकुर बिलाई दिया जाता है, घर के कुकुर बिलाई देने के पहले। तो आपको याद रखना है क्या ये चीज, ठीक है। देख के मन में अगर लालच आ गया होगा तो माँ कसम मेरे को भी लालच आ रहा है, लेकिन अभी बता नहीं पा रहा हूँ मैं, ठीक है। आगे बढ़े क्या, तो आपको याद रखना ये आपके लिए एक पर्व है, कौन सा, कमरछठ, ठीक है। आप पहुंचे, अब मैं कमरछठ के बाद बताया था आपको अगला, तो भादो में बोला था क्या, भादो कृष्ण पक्ष प्रथमा के दिन भोजली का विसर्जन होता है। भादो आपके लिए चतुर्थी के दिन हम लोग क्या बनाते हैं, एक अरवा चौथ बोले थे। उसके बाद याद रखना है षष्ठी, अभी क्या पढ़े हैं कमरछठ, और कमरछठ के बाद अभी भादो कृष्ण पक्ष अष्टमी के दिन हमको पढ़ना है क्या, आठे कन्हैया, ठीक है। याद आ रहे हैं। <clears throat> सर COCO current affair की <coughs> बुक कब आएगी? अभी आ जाएगा, एक दो दिन में, तीन दिन में आ जाएगा। आप COCO current affair capsule भी पढ़ो, आपके लिए ज़बरदस्त है, आपको पसंद नहीं आएगा आप यहीं पे बुक छोड़ के चल देना, सर ये हमको पसंद नहीं आया। इसको बेहतरीन टाइप से बनाया जा रहा है और हम सोच रहे हैं कि ये जो current affair COCO है एक एक बच्चे तक पहुंचे, काहे के लिए ये एकदम पॉइंट टू पॉइंट लिखा है जैसे आपको पेपर में पूछा जाता है, समझे? ठीक है जी। सर चिकन वगैरह नहीं बनता क्या? तो कभी वर्मा जी, अमन वर्मा लिख रहे हो आप, तो छत्तीसगढ़ के हो गए यार, कभी नहीं बनाए हो क्या? घर में मम्मी लोग को बोलना चिकन, आपको चिकन चिकन पूरा कूट देंगे, चिकन नहीं बनता उस दिन पूरा चिकन कर दिया जाता है कि उसको पसहर भात को, समझे? आगे चले क्या? ठीक, याद रखना आपको आठे कन्हैया, ये आठे कन्हैया क्या चीज़ है पहले समझो। <clears throat> समझे? <clears throat> आठे कन्हैया आपके लिए क्या चीज़ होता है? एक हमारी माता थी देवकी माता। अब उस देवकी माता के लिए थोड़ा चलो, एक माता थी हमारे लिए देवकी। अरे यार सुनो, अब ये देवकी का भाई कौन था आपके लिए? कंस। अरे यार सुनो, ये देवकी का भाई कंस, कंस को जैसी पता चलता है मेरे को निपटाएगा कौन, ये देवकी का जो आठवां पुत्र होगा वो। अरे यार सुनो, देवकी का आठवां पुत्र होने वाला है भगवान श्री कृष्ण होने वाला है। और याद रखना है क्या, ये कंस निपटने वाला है। तो कंस इसको क्या करता है, जेल की काल कोठरी में डाल देता है। अरे यार सुनो, जेल की काल कोठरी में डालता है। इसके पहले सात जन लड़का होते हैं, आठवें में फिर लड़का होंगे, वो आठवें लड़का का नाम क्या रहेगा? भगवान श्री कृष्ण। अरे यार सुनो, भगवान श्री कृष्ण होंगे। अब ये भगवान श्री कृष्ण होंगे तो ये देवकी माता क्या रह रही है जेल पे, या इसी बोल रहे हैं काल कोठरी है। काल कोठरी में क्या कर रही है, अपने काल को काट रही है। अरे यार सुनो, अब ये एकदम जबरदस्त क्या है, चित्रकार है, पेंटिंग जबरदस्त करती है, इसको पेंटिंग में भारी रुचि है। तो ये क्या कर रही है, जिस काल कोठरी में है वहीं पे पहली तो एक जन लड़का बनाई, ठीक है, इसका बॉल उल भी बना देता इसे ताबड़तोड़ राजा टाइप, <clears throat> ठीक है ठीक है, आगे आगे चले, ठीक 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 ठीक, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया राठौर जी। अब इधर देखो क्या है, पेपर में सब चीज़ को नहीं बता सकता, जितना मेरा लिमिटेशन है मैं उतना बताता हूँ, ठीक है। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना है, ठीक है, आपको याद रखना काल कोठरी माँ जो यहाँ पे माता देवकी है वो भारी जबरदस्त आपके लिए पेंटिंग कर रही है। वो क्या कर रही है, अपने लड़का का ऐसे फोटो बना रही है और एक दो तीन चार पाँच छः सात ऐसे आठ ठोक बना दी। आठवां चित्र किसका है, कृष्ण भगवान का। इधर कंस घुसा आइला, इधर तो मेरे को लड़की दिख रही है, लड़का किधर? अब वो देख जाता है, कंस जाता है और देख लेता है ये चित्रकारी जबरदस्त करती है और ये आठवें बच्चे का भी चित्रकारी करी है और वो तो लड़का है।
अगर ये चित्रकारी कर रही है, सात के सात क्या होना चाहिए, लड़का होना चाहिए, आठवीं लड़की होनी चाहिए, लेकिन आठवां लड़का है मतलब मेरा काल आ गया है, ऐसा कौन बोलता है? कंस। अरे यस सुनो, कंस जान गया मेरा काल आने वाला है। अरे यस सुनो, अब ये क्या करता है आपको याद रखना, आठे कन्हैया जब भगवान श्री कृष्ण की जन्माष्टमी हुई थी तो ये आपके लिए बनाया जाता है, ये एक्चुअल में होता है आपके लिए क्या, आठे कन्हैया। आप अगर एकदम उट्टी पुट्टी घर वाले होगे, टाइल्स फाइल्स लगा होगा, आपके घर में ये चीज नहीं मिलता। क्यों? मेरी माता श्री है, उसको अगर कभी घर में ना टाइल्स लगा, बोल रहे हैं मम्मी और नीचे, नहीं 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 मेरे भाई बाहर को नहीं पोतवाना, मेरे बाहर में टाइल्स नहीं लगवाना। मैं बोला मम्मी काहे के लिए, क्या बोल रही, हमार घर हरे घर दुआर बोलते हैं हम लोग, डी डोंगर बोलते हैं करके। अगर ऐसने घर है और मैं अगर घर में जब तक तिहार नहीं होगा वो अपने घर को पोतूंगी नहीं, अपने घर को लिपूंगी नहीं, तब तक मेरे खुशी नहीं मिलता करके। तो ऐसे घर में मेरे घर नीचे छोड़वा दी है मेरी मम्मी कि अगर वहाँ पे आठे कन्हैया बनाना है तो आठे कन्हैया बनवाना है मेरे को। आठे कन्हैया ऐसे बनता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। अरे यह सुनो, याद रखना ये आठे कन्हैया कभी भी अगर आप क्या कर रहे हो, आठे कन्हैया को उपास रख रहे हो, खुदे आठे कन्हैया बना रहे हो, पूर्ण रूप से गलत। उसको कौन बनाई थी? माता देवकी बनाई थी। इसीलिए क्या होता है कि ये जो आठे कन्हैया चित्रकारी होती है, ये आठे कन्हैया चित्रकारी किनके द्वारा किया जाता है? बच्चों के द्वारा, महिलाओं के द्वारा किया जाता है, बच्चों के द्वारा नहीं किया जाता। तो आप अपने घर के लंगुरवा हो तो लंगुरवा लोग नहीं बनाते इसको, ठीक है। इसको घर की माताओं द्वारा बनाया जाता है, इसको घर के बहनों द्वारा बनाया। कहाँ बनाया जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है। इसको बनाया जाता है रसोई रूम में, नहीं तो रसोई रूम से जो रूम आपके लिए चिपका रहता है वो शहर वालों के लिए बात है, एप्लीकेबल नहीं होता। क्यों? शहर में दो ठा रूम का घर है तो उसको किचन बोलेगे, हॉल बोलोगे, बेडरूम बोलोगे, नहीं बनेगा। गांव में होता है घर मनमाड़े बड़ा आदमी इधर खोजने में चार घंटा लग जा रहा है, वैसे घर में बनता है भाई, वहीं रहेगा आपके लिए किचन, उसी किचन में चित्रकारी किया जाता है, नहीं तो उसके बाजू वाले रूम में किया जाता है। शहर वाले के लिए ये एक काल्पनिक बात है, ऐसे बता रहे हैं कि इसको आपको याद रखना है। आठे कन्हैया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आठ ठो चित्रकारी किया जाता है और इसमें श्री कृष्ण भगवान की पूजा की जाती है। आपको याद रखना आठे कन्हैया चित्रकारी, ठीक है। आगे चले क्या, तो आपको याद रखना है आठे कन्हैया। आठे कन्हैया हम जानने के लिए कुछ नहीं है। अब याद रखना आपके लिए पोला, ये पोला से आपको बनता है प्रश्न बहुत सारा। अरे यह सुनो, आपको याद रखना है पोला। आप अपने मम्मी लोग आजू बाजू में बैठे होंगे, पूछना पोला, पोरा क्या होता है, तो एक होता है पोरा फूटना। पोरा फूटना मतलब होता है गर्भ में आना, प्रेगनेंसी होना, तो प्रेगनेंसी बोलते हैं पोरा। तो उसी पोरा के नाम पे पड़ा है एक ठोक हमारे पास कौन सा त्योहार, उसी को बोलते हैं पोला। अरे यह सुनो समझो, अब एक और पोला होता है, पहले आपको दिखाता हूँ, कई लोग को समझ, आहा दादा दादा देख रहे हो, ये दुनिया भर का चीज़ देख के मेरे को लालच आ गया है। अभी इसको नहीं देखता फिर मेरे को लालच आएगा, मैं पढ़ा नहीं पाऊंगा। ठीक, इधर चलते, आपको याद रखना, इसको बोला जाता है भाई पोरा। अरे या सुनो, तो आपको याद रखना तीजा पोरा, आपको याद रखना है ठेठरी और खुरमी। भारी लालच वाला आपके लिए प्रोग्राम है, ठीक है। आपको याद रखना है ठेठरी और खुरमी। ये आपको दिख रहा है, ये आपके लिए क्या है, ठेठरी, ये है आपके लिए खुरमी। लेकिन मेरे को बताना था ये, इसको बोला जाता है पोरा। अरे या सुनो, और ये पोरा याद रखना है किससे बना है, मिट्टी से बना है, ये ऐसे बनाया जाता है। और ये हमको याद रखना है बैला को, ये बस दो ठक चीज हमारे लिए जरूरी है। अरे या तो नो, अब देखिए पेपर आपको कैसे घुमाता है, उसको आपको थोड़ा थोड़ा देखते चलना है। अगर वीडियो अच्छा लगे घर वालों को दिखाना, होशियार लोग, आपके जो दादी होंगे, दादा होंगे, आपकी माता पिता होंगे, वो बहुत दिन बाद देखेंगे ऐसा वीडियो कि हाँ कोई कल्चर को पहली बार ढंग का पढ़ा रहे करके, ठीक है। आपको याद रखना है पोला, आपको याद रखना है पोरा। अरे यार सुनो, पोला, पोला मतलब किससे बना हुआ है, मिट्टी से, अभी बताया था क्या। और मिट्टी से क्या बना हुआ था आपके लिए, बैल। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना बैल हो चाहे मिट्टी हो, ये किससे जुड़ा है, तो ये है किसानों से जुड़ा। और हम लोग जितने जन पीएससी की तैयारी करते हैं, सबको लगता है पुलिस भगवान है, पुलिस सब जानता है, तुम कुछ नहीं जानते। अपने दाई पूछना, एक झापड़ देंगे और पूछेंगे क्या चीज़ होता है पोला, किसका त्यौहार है। आपको लगेगा नहीं हमारी माताएं अपनी मैके जाती हैं तो होता है तीजा पोरा, नहीं। आपको याद रखना तीजा जो है, जो पोला जो है वो किसानों का पर्व है, पहला प्रश्न। दूसरा आपको ये प्रश्न पूछते हैं कि आपको जो बैलों को सजाया जाता है, बैलों को कौन से पर्व में सजाया जाता है, तो आपको याद रखना बैलों को कौन से पर्व में सजाया जाता है, आपको याद रखना पोला में। पोला, ये जो बैल बनता है वो किससे बनता है, मिट्टी से, तो आपको याद रखना किसके लिए, तो किसानों का पर्व है, बैलों के सजाया जाता है, आपको याद रखना। और हम लोग बोलते हैं तीजा, और तीजा के साथ बोलते हैं पोरा, और हम लोग बोलते हैं ठेठरी, और हम लोग बोलते हैं क्या, खुरमी। तो आपको याद रखना ठेठरी और खुरमी, ये कुर्मी और खुरमी दोनों अलग अलग चीज है। कई कुर्मी लोग को लग रहा है आप उन्हीं खुरमी बना रहे हैं, नहीं, कुर्मी और खुरमी दोनों अलग चीज है। आपको याद रखना तीजा, ये याद रखना तीजा, तीजा, और दूसरा याद रखना पोरा। तो जब भी आपको पेपर में पूछा जाता है होशियार लोग कि ये जो खुरमी व्यंजन है वो कौन से लोक पर्व में बनाया जाता है, आपको याद रखना है कब बनाया जाता है, पोरा में। और तीजा पोरा बोलते हैं, ठेठरी और खुरमी। और ये ठेठरी कब बनाया जाता है, तीजा में। अरे यस सुनो, आपको याद रखना है किससे किससे बनता है, बताओगे किससे किससे बनता है, तो आपको याद रखना है ठेठरी, ठेठरी किससे बनता है, बेसन से। अरे यार सुनो, और स्वाद में कैसे रहता है, स्वाद में कैसे रहता है, खारा रहता है, ठीक है भाई। आपको याद रखना खुरमी, खुरमी बनता है गेहूं आटे से, अरे या सोनो, गेहूं आटा और गुड़। अरे या सोनो, और उसके बाद याद रखना है स्वाद में कैसे रहता है, मीठा। अरे या सोनो, मीठा मतलब स्वीट। अरे या सोनो, एकदम अच्छा रहता है, ऐसे बोल रहा हूँ, तो आपको याद रखना है कौन सा ये। अब ये बोल रहा है इसी में आपके लिए नंदिया बैला चलाया जाता है। अरे या सोनो, बोला जाता है ना <clears throat> नंदिया बैला, तो आपको याद रखना नंदिया बैला, ठीक है। अरे या सोनो, तो आपको याद रखना नंदिया बैला कब चलाया जाता है। ये प्रश्न भी इन फ्यूचर पूछ सकता है कि छत्तीसगढ़ के कौन से लोक पर्व में आपके लिए मिट्टी का बैल बना के क्या किया जाता है, उसको चलाया जाता है। और इसी में पूछता है आपके लिए कि राज्य में बैल प्रतियोगिता कब होता है, तो आपको याद रखना राज्य में आपके लिए बैल प्रतियोगिता कब होता है, तो आपको याद रखना राज्य में बैल प्रतियोगिता होता है कब। अरे यस सुनो, आगे चले क्या, ठीक ठीक ठीक, मजा आ रहा है, <clears throat> ठीक ठीक। अरे ला खाक जानू भैया, ठीक है, जब तक खाओगे नहीं तब तक जानोगे नहीं, ठीक है, आपको घर में बनवाना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए, अब देखना है, ये होता है आपके लिए कौन सा, खुरमी, और ये होता है आपके लिए कौन सा, ठेठरी। अरे यार सुनो, अब भैया कोनो अगर Competition Community आओ, कौन सा लेबर, बुक लेबर या कैप्सूल आपको फ्री में चाहिए, तो अगर आप कैप्सूल फ्री में लेके लिए आ रहे हो और अगर आपको लग रहा है सर अच्छा पढ़ा रहे हो, बढ़िया ठेठरी खुरमी घर से बनाना और कोमल सर के लिए लेते आना, कोमल सर मिलेंगे आपको बिलासपुर ब्रांच में, ठीक है। तो आपको लेके आना है ठेठरी, आपको लेके आना है खुरमी, आपको याद रखना है पोरा। अरे यार सुनो, तो आपको याद रखना है क्या, बैला। तो ये बैला का पूजा किया जाता है, इसी में बोलते हैं ना नंदिया बैला बोर दे पानी द मोर दे, तो आपको याद रखना है यही नंदिया बैला है, नंदिया बैला बोर दे और पानी द मोर दे, इसी को बोला जाता है, ठीक है। आगे बढ़े क्या, तो अगला याद रखना है पोरा। तो पोरा में यही सब पूजा किया जाता है, ये सब अपने पेट पूजा के लिए, ठीक है, पूजा के लिए नहीं होता। आगे बढ़े क्या, अब आपको याद रखना है कौन सा, तीजा। ये तीजा बिकट इंपॉर्टेंट है, भारी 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 इंपॉर्टेंट है तीजा। <clears throat> अभी तीजा किन लोग मनाते हैं, इन लोग मनाते हैं, ठीक। तीजा थोड़ा लिख लेता हूँ फिर बताऊंगा जबरदस्त। सर एक कैप्सूल बोल रहे हो बार बार, समझ नहीं आ रहा है, अब बस समझा दे रहे हैं आपको। अच्छा इसमें नहीं डाला है, आपको मैं कल के वीडियो में दिखाऊंगा, ठीक है। तीजा ये अपना लास्ट है, बाकी अपन कल के क्लास में कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये तीजा। दे तीजा क्या चीज होता है, अरे या सुनो, बात हो रही है तीजा। अब पति अपने पत्नी से मनमाने टेंशन में आ गया, वो बोल रहे थे यहाँ अपन मैके जा, तो उसको बोल रहे हैं ते यहाँ जा, उसी को बोलते हैं तीजा। तो जब महिलाएं अपने पति के लंबी उम्र के लिए, क्या बोला, जब महिलाएं पति के अपने लंबे उम्र के लिए कहाँ जाते हैं, अपने मैके जाके। क्यों? उसके घर में एक सास होती है जो उसको सांस लेने नहीं देती, तो अपने मैके जाती है और अपने पूरे पुराने सहेलियों के साथ, अपने पुराने बहनों के साथ जिनकी शादी हो चुकी है और जिनकी शादी होने वाली है, उनको जो जिनकी शादी हो जाती है वो आके कान फूकते हैं कि ऐसे ऐसे मत कर बे, तोर सास तोर से ऐसे ऐसे हो गए, तो ननन तोर से ऐसे ऐसे कही थे। और जेकर शादी होने वाला जो अभी निब्बी है, वो जो निब्बी प्रिपेयर हो रही है शादी के लिए, उसको पूरा चीज़ों के ही ज्ञान दिया जाता है क्या। और देखो अब आपको दिन भर इसमें व्रत रखते हैं, निर्जला व्रत आपके लिए विकट इंपॉर्टेंट है, निर्जला व्रत। अब निर्जला व्रत रखना है, अब ऐसे थोड़ा ना कि लेडीज लोग बैठे हैं, मैं किसी के ऊपर टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, आपको स्टोरी बस बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसे नहीं को कोमल सर आप ऐसे बोल रहे हो, मैं नारियों के ऊपर टिप्पणी नहीं करता भाई, बता रहा हूँ आपको। आप घर जा रहे हो, निर्जला व्रत रखना है आपको, कैसे रखेंगे करके, तब होता है मनमाड़े चारी चुगली, मनमाड़े चारी चुगली होगा, बताएंगे कि हाँ फलाना फलाना ऐसे। इतना तो जब इंडिया और पाकिस्तान का आपके लिए युद्ध होता होगा ना, तब रणनीति तैयार नहीं होता जितना रणनीति तैयार होता है आपके लिए तीजा में। अरे या सुनो, इसी तीजा में जाएंगे और इनको चाहिए मनमाड़े महंगा वाले साड़ी। अगर आप साड़ी नहीं दिए मतलब आप अच्छे भाई नहीं हो। तो आपको बता रहा हूँ, आपको पीएससी निकालना है, आपके लिए वो तीन हज़ार चार हज़ार का, आप दस हज़ार का साड़ी लेकर आना, तब आप अच्छे भाई बनोगे। ये आपके लिए एक पर्व है, कौन सा, तीजा। अरे यस नो, ठीक है। तो आपको याद रखना, पत्नी लोग, पत्नी लोग को बोलते हैं कौन लोग, पति लोग, कि तुम लोग कहाँ जाते हैं जा। तो जब पत्नियां अपने पति के दीर्घायु जीवन के लिए तथा उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए अपने मैके में जाके अपने एटीएम कार्ड के लिए, अपने पति के लिए एक निर्जला व्रत रखती है। छत्तीसगढ़ में इसी व्रत को बोला जाता है कौन सा, तीजा। चारी चुगली का एक पर्व है होता है, इसी पर्व को बोला जाता है तीजा। अरे या सुनो, जाते हैं अपने मैके में दबा के रंग रंग के बना खाते हैं और वहां से महंगा महंगा साड़ी धर के आते हैं। आपको याद रखना है एक पर्व कौन सा, तीजा। तो आपको याद रखना तीजा, ठीक है। आगे चले क्या, ठीक। तो आपको याद रखना है मायके, आपको याद रखना है निर्जला व्रत। तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ में महिलाएं अपने पति के वो आपके लिए उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए तथा दीर्घायु जीवन के लिए मायके में जाके रखने वाला पर्व कौन सा, आपको याद रखना है तीजा। कहाँ जाके रहती तीजा के लिए, किन के लिए, तो किसके लिए, पति के दीर्घायु जीवन। तो आपको याद रखना पति के दीर्घायु जीवन तथा उत्तम स्वास्थ्य के कामना के लिए एक व्रत रखते हैं, उसी व्रत को आपके लिए क्या बोला जाता है, तीजा। तो आपको याद रखना है तीजा। मैं क्या बोला था आपके लिए, ठेठरी। आपको बोला था मैं खुरमी। अरे या सोनो, तो आपको याद रखना इसको बोलते हैं तीजा और इसको बोलते हैं क्या, पोरा। अरे या सोनो, तो आपको याद रखना पोरा, तो आपको याद रखना है ठेठरी। तो आपको पूछा जाता है कि तीजा में कौन सा आपके लिए क्या होता है, लोक व्यंजन बनाया जाता है। आपको लोक व्यंजन में याद रखना है कौन सा, ठेठरी। अरे या सोनो, तो देखिए भाई इसको एक सिस्टमेटिक रूप में देख लेते हैं कौन मनाती है, तो पत्नियों द्वारा, ठीक है, शिवगामी देवसेना द्वारा रखा जाता है। अरे यार सुनो, ठीक है, निब्बी लोग नहीं रखते, पहले से बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है, निब्बी लोग नहीं रखते, इसको बोला जाता है देवसेना द्वारा, पत्नियों के द्वारा। किन के लिए रखा जाता है, पति के, मतलब बाहुबली, पति मतलब बाहुबली के उत्तम स्वास्थ्य के लिए तथा दीर्घायु जीवन के लिए। तो एक पर्व रखा जाता है, एक उपवास रखा जाता है। अरे यार सुनो, ये पर्व है तो इसमें कोई ना कोई पूजा होगा, तो पूजा होता है किसका, शिव और गौरी का। लेकिन इसमें गौरी माता आपको विलुप्त दिखती है, मुख्य रूप से होते हैं शिव जी का। ये जो शिव जी का होता है ना, आपके लिए रेत से शिवलिंग का निर्माण होता है। अरे यस सुनो, और याद रखना इसमें क्या होता है, निर्जला व्रत होता है। तो ये निर्जला व्रत आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए पेपर में मनमाड़े पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है निर्जला व्रत रखते हैं, किसकी पूजा होती है ये पूछा जाता है, कौन करती हैं और किनके लिए करती हैं, ये चारों चारों प्रश्न पूछा जाता है। इसमें व्यंजन पूछा जाता है, तो व्यंजन में हम लोग क्या बोले, ठेठरी बनाया जाता है। इसमें चित्रकारी पूछा जाता है कि कौन सा चित्रकारी करते हैं, तो चित्रकारी आपको याद रखना, चित्रकारी होती है इसमें कौन सा, हरित तालिका, तो आपको याद रखना हरितालिका चित्रकारी होती है। आपको पेपर में सब चीज पूछता है, तो वो जिस फॉर्मेट में पूछता है उस फॉर्मेट में आपको आना चाहिए चीजें। अरे यस और नो। अगले दिन आपके लिए भादो शुक्ल पक्ष चतुर्थी के दिन में आपके लिए पड़ता है कौन सा, गणेश पर्व। अरे यस और नो, ठीक। सर आजकल सब लड़की लोग रखते हैं अच्छे पति मिले के लिए, वो अक्ति रखते हैं होशियार लोग, निब्बी लोग हरितालिका नहीं करते। हरितालिका के लिए आपको लाइसेंस चाहिए, जिनका मांग भरा होता है वही इसको रख सकते हैं, ठीक है। तो निब्बी लोग नहीं रखते, वो ऐसा नहीं है ऐसे भी से मांग को फोड़ के रख देंगे, जैसे आप इंस्टाग्राम फेसबुक स्नैपचैट में देखते हो, ऐसने वाला नहीं बनेगा, ओरिजिनल में चाहिए आपको, ठीक है, ऐसने टेम्पररी वाला नहीं, परमानेंट लाइसेंस की बात हो रही है इसमें, ठीक है। आगे चले क्या, ठीक है। तो आगे की चीज़ें हम लोग कल देख लेंगे, लेकिन मैं अभी आपके लिए क्या करता हूँ, जो टेस्ट आप लोग जाओ दे के आओ, टेस्ट में आपको पाँच मिनट में घोषणा करता हूँ। क्लास आपके लिए लंबी चलनी है, तो आगे जो क्लास होगी वो कल सेकंड पार्ट देख लेंगे अगले छः माह का। तो शुरू के छः माह अपन देख लिए, अगले छः माह अपन कल देखेंगे। देखिए अगर आज का क्लास आपको अच्छा लगा होगा, कला और संस्कृति के लिए आप तैयार रहें कि आप मैं मुझसे मैं जितना बेहतर हो सकेगा और आपके लिए एक से एक कंटेंट लेके आऊँगा। अभी आपको मैं कंटेंट दिखा दे रहा हूँ कि अपन कल क्या क्या पढ़ने वाले। देखिए सबसे पहले तो अपन पढ़ेंगे कल क्या क्या देखें, कल पीतर पाक पढ़ेंगे अपन। तो देखिए पीतर पाक क्या चीज़ होता है। उसके बाद हम देखेंगे इसी में क्या नवाखाई देखेंगे, तो आपको याद रखना है कौन सा नवाखाई। नवाखाई के बाद अपन देखेंगे इसी में, ठीक है, नवाखाई के बारे में अच्छे से पूरा देखेंगे, डिटेल चर्चा होगी। उसके बाद दीपावली देखेंगे। दीपावली में हम लोग और बहुत सारी चीज़ देखेंगे। इसमें आप देखोगे इसमें सुरहुत्ती क्या चीज़ होता है, आप इसमें देखोगे कि दीपावली में गौरा गौरी का पूजा कैसे किया जाता है। आप कल आपके घर वालों के साथ देख सकते हो। गोवर्धन पूजा होता है, गोवर्धन पूजा में किसकी पूजा हो जाती है, क्या क्या होता है करके आपको याद रखना है। अगला कौन, गोवर्धन पूजा के दिन जिमी खांदा खाते हैं, जिमी खांदा कैसे दिखता है, सब्जी कैसे बनता है, सब चीज़ को देखेंगे। उसके बाद देखेंगे हम लोग क्या गोवर्धन पूजा में, और ये आपके लिए सब जैसे ये पौधा है, ये पौधे का नाम क्या चीज़ होता है, सब चीज़ को देखेंगे आप, एकदम डिटेल वीडियो देखोगे। इसीलिए मैं आपके लिए पार्ट टू लेके आऊँगा। आप देखोगे आपके लिए क्या होता है, अगर गोवर्धन पूजा होता है तो उसमें क्या क्या बनता है करके आप देखोगे। इसी गोवर्धन पूजा के साथ मातर होता है आपके लिए। आपके लिए आप देखोगे ग्रामीण परिवेश से हो गए, सुहई क्या चीज़ होता है और किसको कैसे बांधा जाता है। आपके पास राउत नाचा होता है तो राउत नाचा कैसे होता है, सब चीज़ को जाइए आप टेस्ट दे के आइए। आप देखोगे मातर में तो आप देखोगे कि आपके लिए मातर में होता है तो खोड़हर देव क्या होता है, किसको खोड़हर देव बोलते हैं, आप सब पेपर में पढ़े हो, बुक में पढ़े हो। आप देखोगे कि मड़ई क्या चीज़ होता है, मड़ई का निर्माण कैसे होता है, कौन लोग मड़ई का निर्माण करते हैं। उसके बाद अपन सब चीज़ देखेंगे। इसमें जैसे दिख रहे हैं ना, ये लिख रहा है ना, तुम तो बोल रही थी लुक डजंट मैटर, तो लुक डजंट मैटर में भी देखेंगे लुक्स क्या चीज़ होता है करके, तो सब चीज़ के बारे में होता है, ठीक है। कल मैं सुनाऊंगा ना कविता, आपको टेंशन मत लेना है, ठीक है। <clears throat> जाइए भाई टेस्ट दे के आइए तीन मिनट में। अभी आप दो मिनट हो गया ना, दो तीन चार मिनट में आपको मैं घोषणा कर दे रहा हूँ, ठीक है। सर कैप्सूल के बारे में कुछ बताने वाला थे, कैप्सूल क्या चीज़ है जी आप समझिए। हमारे पास competition community one day exam के लिए, अच्छा ये पीछे वाला आपको मज़ेदार लग रहा है, ठीक है। <clears throat> नहीं मेरे को भैया अब ऐसा है कि क्लास मेरे को बना कर रखना है ना, ऐसे थोड़ा ना है कि मैं आप लोग को जाने दूंगा करके, ठीक।
<laughs> सर कैप्सूल याद करने का है क्या? ठीक है, कैप्सूल क्या चीज़ है जी, देखिए आप लोग के पास मंथली मैगजीन आता है, वो मंथली मैगजीन कितना का रहता है, नब्बे पेज का, सौ पेज का, और बड़ा बड़ा रहता है। दूसरा बात, पूरा कहानी का होता है तो बच्चे को ना फिल्टर करने में दिक्कत होता है कि सर उसको फिल्टर कैसे किया जाए करके। तो हमारा जो Competition Community है ना आपके लिए एकदम बीस से तीस पेज का क्या कर रहा है, एक मंथली मैगजीन निकाल रहा है जो एक मंथ का पूरा कंपाइलेशन रहेगा। और वो क्या होता है, जैसे आपको पेपर में आता है एकदम पॉइंट टू पॉइंट कि कब उद्घाटन किया, किसने उद्घाटन किया, कब इसका लक्ष्य है, इसका क्या उद्देश्य है, ऐसे एकदम पॉइंट टू पॉइंट क्या हुआ है, बना हुआ है। तो आप उसको एक बार देख लीजिए। उसके बाद जैसे घड़ी डिटर्जेंट आता है ना, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, तो पहले आपको इस्तेमाल करना है फिर विश्वास करना। मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ आप खरीदे हो, आपको पहली बार अगर ट्राई करना है तो आप रायपुर ब्रांच में हो, आप दुर्ग ब्रांच में हो, आप बिलासपुर ब्रांच में हो, आप हमारे ब्रांच में आइए और फ्री में COCO current affair capsule ले जाइए, आपको फ्री में मिलेगा, आपको इसके लिए कोई चार्ज नहीं किया जाएगा। ठीक है जी। सर इसको हटाओ, डर लग रहा है डर के। ठीक है सर, स्मार्ट लग रहे हैं पीछे वाले, जान रहा हूँ भाई भारी स्मार्ट है करके। ठीक है। ईशान पांडे सर, कैप्सूल एक टेबलेट है जिसको खा के पीएससी निकाल जाएगा और एक करोड़ रुपया दे देना, एकदम बेहतरीन। <laughs> अच्छा, सौ दो सौ कैप्सूल लेकर फ्री में आना है सर और दूसरे जगह जाके बेचना है, बिजनेस इसको बोलते हैं बिजनेस। होशियार लोग, एक आदमी के नाम से एक ही जन को अलाउट कर हो, होगा, तो आपको अगर दो सौ ठोक चाहिए तो दो सौ लोग को आना पड़ेगा एक एक करके, तब जाके आपको दो सौ मिलेगा, समझे? अरे मैं तो आ जाऊंगा जी, मैं तो आ ही जाता हूँ सात बजे। सात बजे का नहीं है, वो पूरा टीम के वजह से हो रहा है। ठीक है सर, हिस्ट्री पढ़ाओगे ना? हिस्ट्री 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 मैं नहीं पढ़ाऊंगा, उसको राजपूत सर पढ़ाएंगे आपको, वो भी बहुत अच्छे अनुभवी टीचर हैं, मेरे से ज़्यादा अनुभव है और बहुत अच्छा पढ़ाएंगे, वो मेरी आपको गारंटी है। तो आप अभी कला संस्कृति मेरे साथ पढ़िए, बारह तारीख तक, पंद्रह तारीख तक लगभग आपको पच्चीस तीस घंटे पढ़ाऊंगा मैं कला और संस्कृति। ठीक है सर। मेन ब्रांच कहाँ है? मेन ब्रांच तो हमारा बिलासपुर में है जी। सर रिया पांडे कहाँ है? ये लबरी के मैं प्यार में लबरा हो गया और रिया पांडे घुमाते घुमाते इसके टाइप का चितकबरा हो गया, तो बीच में ऐसे चितकबरा हो गया था मैं। ठीक है, आपको बताऊंगा मैं।
ठीक है, रिया पांडे नहीं छोड़ सकती, रिया पांडे आएगी फिर, टेंशन वाला बात नहीं। सर ब्रांच आपका कहाँ कहाँ है करके। संजू सोनवानी कुछ दिनों से सर मैं टेस्ट नहीं दे पा रहा हूँ, टेस्ट दीजिए भाई, आप टॉपर थे। सर अरवा तीज के बारे में बताइए ना, हम सब आपके लिए तैयार किए हैं जी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको जहाँ जहाँ जो जो चीज़ आएगा सब बताऊँ। आपको क्या लगता है मैं कोई चीज़ नहीं छोड़ रहा हूँ आपके लिए, ठीक है। तो आपको दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं। आप अरवा तीज बोलोगे, आप बहुरा चौथ बोलोगे, आपके लिए गंगा दशहरा बोलोगे, मैं सब चीज़ तैयार किया हूँ, तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। मैं आपको कल के क्लास में, ठीक है, माँ का मगरमच्छ, ठीक है, प्रणाम सर, बेहतरीन। सर मैं COCO का ऑफिस आ रहा हूँ दो तीन दिन में, आइए, सबका स्वागत है, ठीक है। अब नाम आ गया है, मैं नाम ले देता हूँ। देखिए भाई, एक तो आईफोन रखोगे तो उसमें बहुत बड़ा आपको वो लगता है, ठीक है। आपको याद रखना पहला संजू सोनवानी जी, आप तो फर्स्ट आ गए जी, वो बोल रहे हो सर मैं टेस्ट नहीं दे रहा हूँ कुछ दिनों से करके। नवीन कौशिक, उसके बाद है कौन सा मनोरंजन साहू, आपको याद रखना दिव्या, दिव्या कन्नौजे और माला भवनिक, ये हमारे पांच टॉपर हैं जी लोग पहली पोजीशन पे। तो संजू सोनवानी, नवीन कौशिक, मनोरंजन साहू, दिव्या कन्नौजे और माला भवनिक, ये हमारे पांच लोग हैं। तो आप सबको बहुत बहुत बधाई। कल अपन पढ़ेंगे सेकंड पार्ट को। जाते जाते एक सब चीज़ को बोलते जाऊंगा। अगर आप लोग हो, जितने लोग हो अभी फ़िलहाल, उतने लोग से एक लाइक की मैं कामना करूंगा। जिन लोग बाद में देखेंगे उनसे लाइक की कामना करूंगा, क्योंकि मैं प्री के हिसाब से, मेंस के हिसाब से, प्री प्लस मेंस दोनों के हिसाब से पढ़ाया हूँ और आगे की क्लासेस भी ऐसी होगी। अगर आपको क्लास आज का अच्छा लगा होगा तो मैं लास्ट में आपको बोलूँगा। आप अभी ऑनलाइन है तो भी, बाद में ऑफलाइन हो रहे हो तब भी आप एक कमेंट छोड़े COCO की टीम के लिए, एक कमेंट छोड़े कोमल सर के लिए, ठीक है। तो मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।
रुक जाओ, ये हुआ शांत।
नहीं तो उसमें निकलते दिखाएगा।
अब हो गया ना, देखो।
ऐसा होता है क्या?